हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। IB ACIO 2 का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट हो चुका है 2023 एग्ज़ाम का। और आज जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अभी फॉर्म निकले हुए हैं, आप 15 दिसंबर 2023 तक फॉर्म भर सकते हैं। और जो एक एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड मंथ है वो जनवरी ही है, तो बहुत जल्दी आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा। इससे पहले जो IB ACIO का एग्ज़ाम हुआ था वो 2020 में नोटिफिकेशन निकला था और फरवरी 2023 में हुआ था, ठीक। तो उसी में नौ शिफ्ट में एग्जाम कराया गया था। उसके सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपको चैप्टर वाइज मैथ्स के कराने वाला हूँ, जिससे कि एक तो आपकी क्विक रिवीजन हो जाए, जिन लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और जो लोग प्रिपरेशन करने की सोच भी रहे हैं उन्हें एग्जाम के लेवल का आइडिया लगेगा कि percentage है तो percentage में क्या पूछता है, ratio में क्या पूछता है, बाकी चैप्टर्स में क्या पूछता है। तो लिमिटेड टाइम के अंदर विद इन अ वीक मैं आपको सारे के सारे क्वेश्चंस करा दूंगा। नौ शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, एक शिफ्ट में बी ट्वेंटी क्वेश्चन थे, टोटल वन एट्टी क्वेश्चन है। हमने चैप्टर वाइज फाइल्स बना ली हैं, मैं सारा डेली बेसिस पे video लाके करवाता रहूंगा। जैसे आज की क्लास में पहले हम percentage के सारे के सारे क्वेश्चंस करेंगे, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस है लगभग। ratio के फिर हम क्वेश्चंस करेंगे, सेवन एट क्वेश्चंस है, फिर mixture के दो क्वेश्चंस हैं। तो लगभग आज की क्लास में हम थर्टी क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे और ये जो स्टार्टिंग के टॉपिक्स हैं ये आपके कवर हो जाएंगे, एग्जाम के सारे क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तीन चार क्वेश्चंस इसमें काफ़ी अच्छे भी हैं, बाकी क्वेश्चंस एक इजी टू मॉडरेट लेवल के हैं, जो लोगों की प्रिपरेशन अच्छी है, आपने किसी टीचर से अच्छे से पढ़ रखा है, मुझसे पढ़ रखा है, तो मैक्सिमम क्वेश्चंस आप खुद से भी बना सकते हैं। जैसे जैसे आप आ, हम क्लास में आगे बढ़ेंगे तो आप क्वेश्चंस को पहले खुद ट्राई करने की कोशिश करना, उसके बाद मेरे video सॉल्यूशन पे जाना। साथ ही साथ ये IB ACIO 2 के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन की video मैंने डाली हुई है, आप जरूर देखें, ठीक है। और एक प्लेलिस्ट अवेलेबल है यूट्यूब पे फ्री में मैथ्स की, जिससे आप यूज कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन के लिए। अगर आपको बेसिक टॉपिक्स के थोड़े थोड़े आते हैं तो इस क्रैश कोर्स वाली प्लेलिस्ट भी अगर आप अच्छे से कर लेंगे तो 80 टू 90% क्वेश्चन मैथ्स के IB ACIO 2 के आप बना सकते हैं, जो जो चैप्टर्स यहाँ पे करा रखे हैं उसमें से। तो ये प्लेलिस्ट को बिल्कुल भी स्किप ना करें, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है। ऐसे ही और भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, जैसे GK के क्रैश कोर्सेज आप देख सकते हैं, ठीक है, इंग्लिश के इंपॉर्टेंट रूल्स आप देख सकते हैं and other things. So let's get started. Percentage के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको देना चाहूंगा, ठीक है, जो आपको पता होना ही चाहिए। Percentage to ratio conversion and vice versa, या फिर percentage to fraction conversion. Basically जब भी हम percentage सिंबल देखें, इसका मतलब क्या होता है, आप बस ये याद रखें, percentage को अगर हमें रिप्रेजेंट करना है तो मैं इसे वन बाय हंड्रेड से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। परसेंट क्या होता है, परसेंट एक भाग सौवा हिस्सा, ठीक है। तो अगर मैंने कहा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट का मतलब क्या होगा, फिफ्टी एज it is, और परसेंट की जगह मैं लिख दूंगा वन बाय हंड्रेड और ये हो जाएगा मेरा वन बाई टू। तो ये इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो गया। हाँ, ये हमारा percentage वाला पार्ट हो गया। अब मान लो मुझे फ्रैक्शन को percentage में कन्वर्ट करना है, तो कुछ नहीं करना। देखो हंड्रेड परसेंट मेरे पास क्या होता है, आप कहेंगे सर ये हंड्रेड डिवाइडेड बाय हंड्रेड आ जाएगा, इंटू में वन बाय हंड्रेड करूंगा तो ये होता है वन, तो वन बाई टू अगर मुझे percentage में कन्वर्ट करना है इस फ्रैक्शन को तो इंटू हंड्रेड परसेंट कर दूं, क्योंकि वन से तो किसी में भी मल्टीप्लाई कर सकता हूँ। सोल्व करूंगा तो ये आ जाएगा फिफ्टी परसेंट। कुछ नहीं है percentage मतलब आप बस ये याद रखो परसेंट का मतलब होता है वन बाई हंड्रेड। तो इसी को यूज करके आप किसी भी percentage को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो, फ्रैक्शन को percentage में। ठीक है, अब इसमें ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, मैं फटाफट से आपको आ, कुछ चीज़ें बता देता हूँ जो आपको याद होनी चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करें हंड्रेड परसेंट वन होता है, फिफ्टी परसेंट को सोल्व करूंगा one by two, thirty three one by three percent को सोल्व करूंगा one by three, twenty five percent one by four, या फिर आप उल्टा याद करें वन बाय वन, फिर वन के नीचे टू, वन के नीचे थ्री, वन के नीचे फोर, ये सारा का सारा निकले और इनके इक्विवेलेंट percentage आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लें। ठीक है, ऐसे ही आप चलते रहेंगे। जो जो यहाँ पे percentage कन्वर्जन से लिखे हुए सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, आपको उन्हें अच्छे तरीके से याद करना है और आपको याद होंगे भी अगर आप ये video देख रहे हैं, क्योंकि बिगिनर्स के लिए video बिल्कुल भी नहीं है। आई मैं जब ये video बना रहा हूँ तो मैं ये मान के चल रहा हूँ आपको बेसिक्स आते हैं तभी आप, क्योंकि क्वेश्चंस हम यहाँ पे सोल्व कर रहे हैं, हम यहाँ पे बिल्कुल थ्योरेटिकल सेशन नहीं लेके आ रहा कि मैं हर एक चीज़ का कंसेप्ट बताऊंगा, बस मैं थोड़ा थोड़ा सा आपको रिवाइज करा रहा हूँ। बाकी आपको जैसे वन बाई सिक्स है, वन बाई सिक्स होता है मेरे पास sixteen two by three percent. अगर ये एन को मैं वन से रिप्लेस करता हूँ तो ये आता है, अगर टू बाई सिक्स होता तो thirty three one by three percent, three by six होता तो फिफ्टी परसेंट। ये पूरा का पूरा भी आप अलग अलग तरीके से निकाल के प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, अब हम सीधा क्वेश्चंस पे मूव करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है हमारे पास, पहला क्वेश्चन खुद से सोल्व करो, सिंपल सवाल है, क्या आंसर आएगा। कहता है a number is increased by ten percent then it is decreased by twenty percent, the final value of the number is five twenty eight then the initial value of the number. मेरे पास एक नंबर है, उसे पहले मैंने टेन परसेंट बढ़ाया, तो मान लेता हूं मेरे पास नंबर क्या है, एन है। अगर मैं इसे टेन परसेंट बढ़ाऊंगा तो टेन परसेंट का मतलब क्या होगा, टेन बाई हंड्रेड, और ये वाली वैल्यू हो जाएगी मेरे पास वन बाई टेन। ठीक है, तो अब मैं टेन परसेंट इंक्रीज कर रहा हूं तो मैं ये मान के चलता हूं कि ये मेरी इनिशियल वैल्यू होगी, इतना मैं क्या कर रहा हूं, इंक्रीज कर रहा हूं, तो फाइनल वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, ten plus one that is eleven. तो मैं कहूंगा जो मेरे पास नंबर है ये अपने आप का क्या हो जाएगा, अगर ये पहले टेन था तो अब कितना हो जाएगा, इलेवन। तो मैंने क्या करा, एक नंबर को पहले टेन परसेंट से इंक्रीज कर दिया। अब कहता है it is decreased by twenty percent. Twenty percent से अगर हम डिक्रीज करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट क्या होता है मेरे पास, ट्वेंटी बाई हंड्रेड, ये वैल्यू होती है वन बाई फाइव। अगर मैं कहूंगा पहले पांच वैल्यू थी तो अब क्या होगी, वन से डिक्रीज होगी तो फाइनल वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर। तो पहले जो वैल्यू थी वो हम नीचे लिखते हैं पांच और फाइनल वैल्यू कितनी होगी, तो जब टेन परसेंट बढ़ाया तो वैल्यू बनी ये, अब ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज करा तो इसमें ये वाला ट्वेंटी परसेंट वाला फैक्टर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो मेरे पास वैल्यू बनी ये, और ये किसके बराबर दे रखा है मुझे, ये बराबर दे रखा है फाइव ट्वेंटी एट के। सोल्व करके हमें ये नंबर बताना है। क्वेश्चन मेरा खत्म हो चुका है।
अगर मैं यहाँ पे कट करूंगा इसे तो मेरे पास यहाँ पे आप डायरेक्टली काटना चाहें तो 11 से मैं इसे काट देता हूँ, ठीक है। पहले 4 टाइम्स जाएगा, फिर 8 टाइम्स जाएगा, 4 से काटूंगा तो मेरे पास ये 12 टाइम्स जाएगा, 50 इंटू में 12 कर दूंगा तो नंबर आ जाएगा मेरे पास 600। क्वेश्चन हो गया खत्म। मैं कोई यहाँ पे फास्ट अप्रोचेस बहुत ज़्यादा आपको नहीं बता रहा, मैं आपको बेसिक से सारी चीज़ें बताता हुआ चलूंगा जिससे कंसेप्ट भी आपका थोड़ा बहुत क्लियर हो जाए और साथ ही साथ क्वेश्चंस आप एग्जाम में बना पाए। देखो IB ACIO का पेपर बहुत मुश्किल नहीं होता है, गिवन आपको गलतियां नहीं करनी। और कुछ क्वेश्चंस पेपर में आपके अगर मान लो 20 क्वेश्चन मैथ्स के हैं तो 2 से 3 क्वेश्चंस आपको अच्छे लेवल के भी दिखेंगे जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, तो उनके लिए हमें टाइम भी बचाना है। तो स्पीड ठीक ठाक होनी चाहिए हमारी, बहुत फास्ट भी नहीं, लेकिन हाँ एक सही तरीके से हमें क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, एक बार के में सही आंसर तक पहुंचना है, ठीक है। गलत आंसर हम नहीं करेंगे क्योंकि अगर गलती ज़्यादा हो गई तो सिलेक्शन से बाहर होंगे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे हमारे पास है। चलूँ क्या आगे, अब मैं आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, क्वेश्चन में कहता है salary of Ram is 20% more than Shyam, by what percent is Shyam salary less than Ram. ठीक, तो कैसे सोल्व करेंगे? 20% का मतलब क्या होता है मुझे पता है, ये 1/5 आता है। सैलरी ऑफ राम की सैलरी क्या है, ज्यादा है श्याम की सैलरी से, तो किससे कंपेयर कर रहे हैं, श्याम की सैलरी से। तो जो नीचे वाला पार्ट होता है ये बन जाता है श्याम की सैलरी, और राम की सैलरी क्या है, 20% ज्यादा है, मतलब 1 ratio ज्यादा है। अगर श्याम की सैलरी इतनी है तो राम की सैलरी इतनी ज्यादा है, तो 5 प्लस 1 ये कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। तो श्याम की सैलरी अगर 5 है तो राम की सैलरी कितनी हो गई मेरे पास, 6 हो गई। कहता है by what percent is Shyam salary less than Ram, Shyam की सैलरी राम से कितनी कम है। तो फ्रैक्शन में अगर मैं देखूं तो ये राम की सैलरी है, ये हमारे पास श्याम की सैलरी कितना कम है, एक कम है। किससे कंपेयर करना है, राम की सैलरी से कंपेयर करना है, तो 1, राम की सैलरी है 6, और परसेंटेज में अगर बताना है तो इंटू में 100%। अभी हमें ऑलरेडी पता है 1/6 फ्रैक्शन किसके बराबर होता है, sixteen two by three percent या फिर 16.67%, तो 16.66% के साथ हम जा सकते हैं। This will be my answer. ये बस मैंने समझाने के लिए इतना लिखा, वरना ये क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते भी आप सोल्व कर सकते हैं कि 20% एक की ज़्यादा हो रही है तो 5 ratio 6 बनेगा। अब दूसरे वाले से कंपेयर कर रहे हैं तो एक ratio का गैप है, तो एक भाग छः, एक भाग छः होता है 16.66%। क्वेश्चन वहीं पे खत्म हो जाता है हमारा, ठीक है। बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे होंगे इस क्वेश्चन को पढ़ते पढ़ते ही 5 सेकंड के अंदर आंसर मार्क कर देंगे बिना पेन चलाए। अब क्वेश्चन हमारे पास ये है, Shagun and Sheetal have 40 kg and 50 kg apples respectively. Richa takes 30% apples from Shagun and 46% apples from Sheetal. Approximately what percent of the total apples are Shagun and Sheetal left with?
ठीक है, शगुन और शीतल के पास हमारे पास 40 किलो और 50 किलो एप्पल हैं। तो शगुन को खाली एस से डिनोट कर रहा हूँ या एस जी से कर देता हूँ और शीतल को एस एच से डिनोट कर देता हूँ। ठीक है, इसके पास कितने हैं? 40 किलो और इसके पास है 50 किलो। ठीक, रीचा ने क्या करा, 30% एप्पल्स शगुन से लिए और 46% एप्पल्स शीतल से ले लिए। तो हमें बताना है टोटल एप्पल्स अभी शगुन और शीतल के पास कितने हैं, टोटल के कितने परसेंट हैं। तो अगर देखो इसने कितने ले लिए, 30% रीचा ने ले लिए शगुन से, तो कितने बचेंगे, 70% बचेंगे, तो इसका 70%। शीतल से कितने लिए, 46% लिए, तो कितने बचेंगे, 100 माइनस 46 that is 54% बचेंगे। तो फाइनली कितने रह गए, आप सोल्व कर लो, 70% ऑफ 40, ठीक है, दो जीरो और परसेंट साइन कट जाएगा, 4 into seven that is 28। और यहाँ पे अगर फिफ्टी का 54% निकालो या 54 का 50% निकालो, बात एक ही है। 50% मतलब 1/2, तो 54 का 1/2 करूंगा तो 27। तो टोटल कितने बचे हमारे पास शगुन एंड शीतल के पास, ये बचे हमारे पास 55 मैंगोस, एप्पल सॉरी। और टोटल इनिशियली कितने थे हमारे पास, 90 थे, तो टोटल के कितने परसेंट बचे ये बताना है। तो 55 डिवाइडेड बाय 90 इंटू में 100%, टोटल से कंपेयर करना है इसलिए नीचे आएगा। अगर हम सोल्व करेंगे, 5 से मैं एलिमिनेट करूंगा तो यहाँ पे 18 आएगा और यहाँ पे 11 बचेगा, और यहाँ पे भी काट दूंगा तो ये 50 और यहाँ पे बचेगा 9। तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू बचेगी 550 डिवाइडेड बाय 9 और ये वाला मान मेरे पास आएगा सिक्स फिफ्टी फोर one zero sixty one point something percent. तो नियरेस्ट टू एन इंटीजर अगर हम लेके चलें तो 61% इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। क्वेश्चन हो गया मेरा खत्म। क्लियर है सभी लोगों को? अच्छा, अगर इस क्वेश्चन को मैं ब्रीफली देखने की कोशिश करूं, अगर मैं ऑप्शन एलिमिनेट करने की कोशिश करता तो कौन कौन से क्वेश्चन ऑप्शंस तो मैं देखते ही एलिमिनेट कर सकता था इस क्वेश्चन में। एक आइडिया दे रहा हूं मैं आपको। देखो, शगुन के पास जितने भी है उसका 70% बच गया, शीतल के पास जितने भी है उसका 54% बच गया। तो हमारे पास जो एवरेज वैल्यू बची हुई होगी वो 54 और 70 के बीच में ही हो सकती है, ना 54 से नीचे हो सकती है ना 70 से ऊपर जा सकती। तो 54 और 70 के बीच में मेरे इस क्वेश्चन में दो ही ऑप्शन बच रहे थे, दैट इज 67 और 61। और अगर ऐसा ही बच रहा था, अगर ऑप्शन से भी मुझे करना होता तो मेरा आंसर क्या आता, मैं पूरा सोल्व किए बिना भी कह सकता था कि भैया आंसर 61 ही होगा, 67 भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि 40 और 50 केजी दो वैल्यू जो मैं कंपेयर कर रहा हूं ये बहुत नजदीक है।
और यहाँ पे इसका 70 परसेंट ले रहा हूँ, इसका 54 परसेंट ले रहा हूँ, तो जो मेरा आंसर आएगा वो इनके मिडल में कहीं रहेगा, 70 और 54 के बीच में आसपास कहीं मेरी एवरेज वैल्यू निकल के आएगी। तो वो मेरा आंसर क्या होगा, 61 सही जा सकता है, 67 नहीं हो सकता। अगर 62 भी होता, 63 भी होता, या 60 या 59 भी होता तो मुझे थोड़ा सोचना पड़ता, वरना इस क्वेश्चन को डायरेक्टली पढ़ते पढ़ते हम इस तरीके से निकाल सकते हैं ग्राफ आइडिया से, क्योंकि ऑप्शंस बहुत ज्यादा दूरी पे एग्जामिनर ने दे रखे हैं। ऑप्शन से बहुत सारे क्वेश्चंस हम डायरेक्टली भी सॉल्व कर पाते हैं। क्या ये छोटी सी चीज आप सभी लोगों को समझ में आई? पूरा क्वेश्चन हमारा Percentage में चल रहा था और लास्ट में भी हमें फ्रैक्शन या फिर Percentage अगर पूछा जाता है तो एक्चुअल क्वांटिटी भी मैटर नहीं करती। यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन में 400 के 40 केजी की जगह 400 केजी होता और यहाँ पे 50 केजी की जगह 500 केजी होता, तब भी मेरा आंसर सेम ही रहता। 40 की जगह 4 होता और यहाँ पे 50 की जगह 5 होता, तब भी आंसर सेम रहता, क्योंकि जब Percentage में सारी चीजें चल रही हों या फ्रैक्शन में सारी चीजें चल रही हो तो हमें ratio ही चाहिए होता है। हमने देखा शगुन और शीतल के पास जितने मैंगोज थे उसका ratio था फोर ratio फाइव, ठीक है। हमें अगर एग्जामिनर ये क्वांटिटी की देने की जगह ये कह देता कि शगुन और शीतल पे जो क्वांटिटी है उसका ratio फोर ratio फाइव है, तो उस पर्टिकुलर केस में भी हमारा आंसर सिमिलर निकल के आता, एक्चुअल वैल्यूज की हमें जरूरत नहीं थी। चलें अब हम आगे। मैंने ऑल दो बेसिक से पूरा सोल्व करके आपको दिखा दिया कि कुछ छुटे ना। अब हमारे पास देखो सवाल क्या है, a reduction of 10% of uh, sugar in a, a reduction of 10% in the price of sugar enables a man to buy 5 kg more for rupees 300. Find the reduced price per kg of sugar. अब हमारे पास इसे करने के मल्टीपल तरीके हैं। एक है डायरेक्ट मेथड कि 10 से 15 सेकंड में ही आंसर आ जाएगा। एक होगा कन्वेंशनल मेथड जिसमें हम एक एक प्रोसेस को, एक एक चीज को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहले डायरेक्ट मेथड में बताऊंगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। देखो जब हम बाजार से कोई भी सामान खरीदने जाते हैं, है ना, तो उसमें दो चीजें होती हैं कि भैया उसकी कीमत क्या है, प्राइस पर केजी, और इनटू में क्वांटिटी हम कितनी परचेज कर रहे हैं, और ये बनाता है मेरा अमाउंट कि कितना पैसा मैंने दिया। फॉर एग्जाम्पल आप बाजार से आलू लेने गए, आलू की कीमत है फाइव रुपीज पर केजी, है ना, क्वांटिटी आपने ले ली कितनी, दस किलो, तो कितने पैसे पे करने पड़ेंगे आपको, पचास रुपए पे करने पड़ेंगे या नहीं पड़ेंगे। अगर आप क्या करते हो, आप यहाँ पे प्राइस को चेंज कर देते हो, तो प्राइस से आपने पांच की जगह कर दिया दस, तो क्या आपको अगर सेम ही अमाउंट खर्च करना है, पचास रुपए ही खर्च करने हैं, तो क्वांटिटी क्या हो जाएगी आपके, डिक्रीज करेगी या नहीं करेगी? आप कहेंगे सर फिफ्टी को डिवाइड करूंगा टेन से तो ये आ जाएगा फाइव। तो मैंने कहा अगर अमाउंट को हमें क्या रखना है, सेम रखना है, तो अगर मेरा प्राइस बढ़ा तो क्या होगा, क्वांटिटी डिक्रीज करेगी, और अगर मेरी प्राइस घटा तो क्वांटिटी क्या होगी, इंक्रीज करेगी। ये हमारे पास डायरेक्ट रिलेशनशिप निकल के आती है अगर अमाउंट सेम हो। ऐसे हमारे पास अगर क्वांटिटी सेम हो तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, अगर मेरी क्वांटिटी मेरे को 10 किलो ही रखनी है और प्राइस मेरा 5 का 10 हो गया तो मेरे पास इस केस में क्या होगा, 10 इंटू में 10 ये हो जाएगा 100। तो मैं कहूंगा अगर क्वांटिटी को सेम रखा तो मेरे पास अगर प्राइस बढ़ेगा तो मेरे पास क्या होगा, अमाउंट भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा जो उसे पे करना है मुझे। ऐसे ही अगर हम क्या करेंगे, प्राइस को डिक्रीज कर दूं मैं यहाँ पे क्वांटिटी को सेम करूं तो मेरे पास क्या होगा, जो फाइनल अमाउंट मुझे पे करना होगा वो भी डिक्रीज कर जाएगा। ये पूरा का पूरा कंसेप्ट होता है, इस पे बेस्ड बहुत सवाल, बहुत तरीके के सवाल बनाए जाते हैं। ठीक, अब मैं क्वेश्चन पे आता हूं अपने कि क्वेश्चन में क्या दे रखा है। रिडक्शन हुआ 10% प्राइस में शुगर के, जिसकी वजह से एक आदमी 5 किलो ज्यादा खरीद पाया। ऑब्वियस सी बात है कि ज्यादा खरीद पाएगा, सस्ता हो गया सामान तो ज्यादा खरीद पाएगा। ठीक है, तीन सौ रुपए में ही, तो हमें रिड्यूस्ड प्राइस बताना है। अगर मैं कहूं कि वो जितना पहले खरीद रहा था उतना ही खरीदता है, क्वांटिटी को अगर मैं सेम करने की कोशिश करूं, मैं कहूं क्वांटिटी भैया सेम रखते हैं, ठीक है, अब हमारे पास क्या हुआ, प्राइस मेरा हो गया टेन परसेंट रिड्यूस। अगर क्वांटिटी सेम होती तो अमाउंट भी क्या हो जाता मेरा, अमाउंट भी टेन परसेंट रिड्यूस होता या नहीं होता सेम क्वांटिटी खरीदने के लिए होता। तो अगर मैं अमाउंट की बात करूं, यहाँ पे तीन सौ रुपए में हम खरीद रहे थे तो अमाउंट कितना कम पे करना पड़ेगा अगर मैं पिछले जितनी क्वांटिटी खरीदता, तो आप कहते हैं सर टेन परसेंट ऑफ थ्री हंड्रेड, इतने पैसे मेरे बच गए अगर मैं क्वांटिटी सेम करता। लेकिन हुआ क्या कि हमने यार जो पैसा बचा उसका भी हमने क्या खरीद लिया, हमने पांच किलो और शुगर खरीद ली। तो अगर मैं कह सकता हूं कि जो रिड्यूस्ड प्राइस पे खरीदी होगी ना पांच किलो शुगर भी, तो पांच किलो शुगर का जो प्राइस होगा रिड्यूस्ड वाला वो किसके बराबर होगा, वो इसके बराबर होगा। डायरेक्टली मेरा क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो रिड्यूस्ड प्राइस ऑफ शुगर क्या आ जाएगा मेरे पास, यहाँ पे ये आ जाएगा thirty divided by five, that is six rupees. This is my answer. Question हो गया खत्म। वन लाइनर मेथड, हमारे पास क्वेश्चन का आंसर आ चुका है। मैं दोबारा एक बार रिपीट करता हूं, मैंने कहा कि अगर क्वांटिटी को मैं सेम रखता तो जो प्राइस में रिडक्शन हुआ है वही हमारा टोटल अमाउंट जो मैं पे कर रहा हूं उसमें भी रिडक्शन आता। तो दस परसेंट प्राइस गिरा तो दस परसेंट मुझे कम पैसे पे करने पड़ेंगे सेम क्वांटिटी के लिए। तीन सौ का दस परसेंट निकाला तो थर्टी रुपीज, थर्टी रुपीज मुझे कम पे करने हैं। अब इस थर्टी रुपीज में मैं क्या कर पा रहा हूं, मैं पांच किलो ज्यादा खरीद पा रहा हूं शुगर को। तो पांच किलो शुगर का जो प्राइस होगा वो मेरा किसके बराबर होगा, थर्टी के बराबर होगा। तो एक किलो शुगर का प्राइस किसके बराबर होगा, वो सिक्स का। ये चीज ध्यान रखना, ये रिड्यूस्ड प्राइस है, ठीक है। हमसे अगर ओरिजिनल प्राइस पूछेगा तो वो भी निकाल सकते हैं। आप कहेंगे सर ये दस परसेंट घटाने के बाद है, ओरिजिनल प्राइस का अगर मैं दस परसेंट घटा दूं, मतलब नौ भाग दस कर दूं, तो वो मेरा रिड्यूस्ड प्राइस के बराबर सिक्स के बराबर आएगा। तो ओरिजिनल प्राइस अगर मुझसे निकालने को कहते तो ये वाली वैल्यू क्या होती मेरे पास, यहाँ से काटता थ्री और यहाँ से काटता टू, और मेरे पास twenty by three that is six point six six percent rupees per K G. ये मेरी ओरिजिनल प्राइस होती शुगर की। आई होप इतना पार्ट आप सभी लोगों को समझ में आ गया। अब इसी क्वेश्चन को मैं एक बार दूसरे तरीके से भी आपको बता देता हूं, जिससे इस टाइप का कोई भी सवाल आए, अगर आप बेसिक कन्वेंशनल मेथड से करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। ध्यान से समझेंगे, कंसेप्ट वही है। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा था कि भैया अमाउंट क्या है, बराबर रहेगा। अगर अमाउंट सेम रहेगा, अगर अमाउंट सेम करके करूं तो मैंने कहा जो प्राइस है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्वांटिटी हो जाता है। अब मेरे पास प्राइस में क्या चेंज दिख, दिख रहा है, ओल्ड वर्सेस न्यू। प्राइस हो गया टेन परसेंट कम, तो अगर दस था पहले तो कितना हो जाएगा, टेन परसेंट घटा के नौ हो जाएगा ratio के अंदर। क्वांटिटी की बात करूंगा क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो पहले अगर मैं नौ ratio ले पा रहा था तो अब कितने ले पाऊंगा, दस ratio क्वांटिटी परचेज कर पाऊंगा। क्या ये चीज आपको समझ में आई? इसका इन्वर्स ले लिया तो इन्वर्स मतलब मैं वन बाई टेन और वन बाई नाइन करता, सिंप्लीफाई करता तो मेरे पास नाइन ratio टेन ही आ जाता। देख लो, इसे सोल्व करेंगे, एलसीएम लेंगे, नाइन्टी आएगा, नाइन्टी से मल्टीप्लाई, तो ये मेरे पास टेन ratio नाइन। तो क्वांटिटी का ratio क्या बनेगा मेरे पास, ये बनेगा नाइन ratio टेन। अब क्वांटिटी में डिफरेंस यहाँ पे कितना आया पहले और अब मैं अगर ratio मेथड पे चले तो एक ratio में ज्यादा परचेज कर पा रहा हूँ, यहाँ पे पांच किलो ज्यादा परचेज कर पा रहा हूँ, तो एक ratio किसे रिप्रेजेंट करेगा, पांच किलो को। तो मैं ओरिजिनल और मेरी नई क्वांटिटी को मैं यहाँ पे निकाल सकता हूँ। तो अगर ओरिजिनल मेरे पास यहाँ पे नाइन ratio था तो नई क्वांटिटी जो परचेज करी है वो कितने केजी परचेज करी है, आप कहेंगे सर फाइव इंटू में टेन, ये हो जाएगा मेरे पास फिफ्टी के जी। फिफ्टी के जी क्वांटिटी परचेज करी है रिड्यूस्ड प्राइस पे, कितने में, थ्री हंड्रेड रुपीज में। तो पर केजी प्राइस कितना हो जाएगा मेरे पास, थ्री हंड्रेड डिवाइडेड बाय फिफ्टी, और ये आ जाएगा मेरे पास सिक्स। ये हो गया कन्वेंशनल मेथड। इसी से अगर हम मेथड से निकालना चाहें तो आपसे रिड्यूस्ड क्वांटिटी पूछ लेता तो भी आप निकाल सकते थे, मतलब रिड्यूस्ड प्राइस पे क्वांटिटी कितनी परचेज करी या ओरिजिनल प्राइस पे कितनी क्वांटिटी परचेज करी, ये निकालना होता तो ये आ जाता मेरे पास फोर्टी फाइव। ऐसे ही मैं यहाँ पे ओल्ड और न्यू प्राइस भी निकाल सकता था। ओल्ड क्वांटिटी ये है, ओल्ड प्राइस अगर मैं पूछ लेता तो क्या होता, आप कहते तीन सौ रुपये में कितना खरीद रहे थे, फोर्टी फाइव के जी, सोल्व करके मेरा आंसर आ जाता जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले निकाला भी है। आई होप पूरा का पूरा कंसेप्ट आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एसएससी में पूछा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, कहते हैं रितु और अंजलि एक एग्जाम में अपीयर होते हैं। अंजलि ने 20 पर मार्क्स ज्यादा स्कोर करे रितु से, और अंजलि के जो मार्क्स थे वो 70% थे सम ऑफ their marks, इन दोनों के मार्क्स के सम के। तो हमें बताना है कि अंजलि ने कितना स्कोर किया। जब भी इस तरह का सवाल दिखे पहले पहले आप Percentage वाले पे आ जाओ। मैं मान लेता हूं अंजलि के मार्क्स हैं ए और रितु के मार्क्स हैं अंजलि प्लस रितु, ठीक है। अंजलि के मार्क्स इन दोनों के मार्क्स के सम के कितना है 70%, ये दोनों के कंबाइंड मार्क्स मैंने माने हैं, तो 100 और 70, या फिर मैं लिख सकता हूँ सेवन ratio टेन। ये अंजलि के मार्क्स और रितु इन दोनों के सम ऑफ मार्क्स के ratio आ गया। अंजलि ने जो सिक्योर करे हैं वो रितु से कितने ज्यादा, सत्तर, सॉरी बीस नंबर ज्यादा स्कोर किया है। तो अगर मैं इसे ratio में स्प्लिट कर दूं तो अंजलि है सेवन ratio पे, तो यहाँ पे ये सेवन ratio का, तो रितु का ratio कितना होगा, तीन ratio, है ना। सेवन में से थ्री को घटा दूं तो मेरे पास डिफरेंस बचेगा यहाँ पे फोर ratio का। इतने ही तो मार्क्स अंजलि ने रितु से ज्यादा स्कोर करें, और अगर ये फोर ratio है तो किसे रिप्रेजेंट करेगा, ट्वेंटी मार्क्स को रिप्रेजेंट करेगा। एक ratio किसे रिप्रेजेंट करेगा, आप कहेंगे सर इंटू फाइव जा रहा है तो फाइव मार्क्स को। अगर एक ratio फाइव को रिप्रेजेंट करेगा तो सेवन ratio किसे रिप्रेजेंट करेगा, सेवन इंटू में फाइव, थर्टी फाइव मार्क्स को। तो कितना स्कोर कर दिया हमारी अंजलि ने, ये कर दिया thirty five marks score. Question खत्म हो गया। ये हो गया बिल्कुल बेसिक तरीका क्वेश्चन को सोल्व करने का। दूसरी चीज हम क्या सोच सकते थे, देखो अंजलि और रितु, अंजलि और divided by Anjali plus Ritu के मार्क्स का ratio दे रखा है, तो मेरे को तो ये समझ आ रहा है कि भैया अंजलि के जो भी मार्क्स होंगे वो सेवन का मल्टीपल होने के चांसेस ज्यादा रहेंगे या नहीं रहेंगे। सेवन ratio टेन है, है ना, क्योंकि जो भी मेरे पास ratio सोल्व करूंगा तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि ratio सोल्व होने के बाद एक ratio का मान मेरा किसके बराबर होगा, वो एक इंटीजर वैल्यू के बराबर होगा। मैक्सिमम केसेस में ये होता है, ठीक है। कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकते इस चीज का कि सेवन का मल्टीपल होगा, लेकिन मैक्सिमम चांसेस रहेंगे कि अंजलि के जो मार्क्स होंगे वो सेवन का मल्टीपल होगा। और चारों ऑप्शन पे अगर नजर डालूं तो सेवन का मल्टीपल सिर्फ ऑप्शन नंबर ए है, तो इसके करेक्ट होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है चार ऑप्शन में से, ठीक है। Just in case you are stuck या फिर तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है एग्जाम में, तो आप ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएं, अपना आंसर मार्क करें और आगे बढ़ जाएं। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। तो पांच क्वेश्चन हमने अभी देखे, अभी हमारी जर्नी बहुत ज्यादा है। बाकी अगर आपको video पसंद आ रही है तो चैनल से जरूर जुड़ें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि कोई भी video आप मिस आउट ना करें। एसएससी के सभी एग्जाम्स के previous year paper आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे। rbe का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल जो है उसमें पांच लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर्स है, ठीक है। हाँ, एसएससी के सभी एग्जाम्स के सारे previous year papers chapter wise Sorry mix mock form PDF, बहुत तरीके की अलग अलग कंपाइलेशंस आपको मिलेगी जो आपको प्रिपरेशन में काफ़ी मदद करेगी। IB के भी, IB का एसए और एमटीएस का पेपर था, उसके भी previous year paper सारे डाले हुए हैं। IB ACIO 2 जो मैं क्वेश्चंस करा रहा हूँ, इसके भी previous year paper सारे के सारे वहाँ पे डाले हुए हैं, वहाँ पे जुड़े। RBE की वेबसाइट पे जाएंगे, बहुत सारे फ्री मॉक्स अवेलेबल हैं जो आपकी प्रिपरेशन में मदद करेंगे। आप SSC Exams की तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल बेसिक से सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं हर एक सब्जेक्ट में, तो RBE एप्लीकेशन पे आपको एक ऑफिसर बैच मिलेगा जिसमें मैथ्स मैंने पढ़ाया है, complete basic to mains level का कोर्स मैंने वहाँ पे कराया है। उसके बाद अलग से प्रैक्टिस सेशंस भी डाले हुए हैं, वो आप ले सकते हैं। डेली टारगेट दिए जाते हैं जिसके अंदर आपको पर डे कितना पढ़ना चाहिए, 8 से 9 घंटे का हम टारगेट रखते हैं कि आप पढ़ें, जिसमें 3 से 4 घंटे का वीडियो लेक्चर होता है, बाकी उसके नोट्स बनाना, रिवीजन करना, टाइम देते हैं कि एक स्ट्रेटेजी के लिए आप आगे बढ़ें और एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करें। अगर आप वो टारगेट फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छी उम्मीद है कि आप एक अच्छी जॉब तक SSC में पहुंच सकते हैं। अभी भी आप ज्वाइन करते हैं। आ, इस बार 1 जन दिसंबर से फिर टारगेट स्टार्ट होंगे, हर महीने हम 1 तारीख से टारगेट्स ग्रुप अपना स्टार्ट करते हैं नया, ठीक। Maths, English, GK, रीजनिंग सारे सब्जेक्ट्स की complete courses including mock test आपको ऑफिसर बैच के साथ मिलता है। बाकी खाली मैथ्स अगर आपको पढ़ना है तो द्रोणाचार्य बैच अवेलेबल है, ठीक है। बाकी ये फ्री प्लेलिस्ट है, अगर आप IB ACIO की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री प्लेलिस्ट का भी काफ़ी आपको फायदा मिलेगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। क्वेश्चन में कहता है in an examination P got 20% more marks than Q. P को 20% ज़्यादा मार्क्स मिले Q से, Q को 20% लेस मार्क्स मिले R से, एंड R को 25% ज़्यादा मार्क्स मिले S से। अगर P को टोटल 480 मार्क्स मिले हैं आउट ऑफ 600, तो हमें बताना है मार्क्स ऑफ S क्या होंगे। देखो P का कंपैरिजन Q से, Q का कंपैरिजन R से, R का कंपैरिजन S से, ठीक है। P के मार्क्स दे रखे हैं, S के निकालने। जब भी इस तरह का सवाल हो, P की जगह यहाँ पे किसी और के भी मार्क्स दे सकते थे, लेकिन यहाँ पे P के दिए गए हैं, जनरली ऐसा ही होता है, अभी बताऊंगा क्यों। तो किस तरीके से कराते हैं, देखो सबसे पहले हम यहाँ पे रेशियोज लिखते हैं। P का कंपैरिजन है Q से, P को 20% ज्यादा अगर Q से मिले, 20% is nothing but 1/5, Q से कंपेयर कर रहे हैं तो Q को 5 मिलेगा तो P को कितना ज्यादा मिलेगा, एक ज्यादा मिलेगा, तो P को मिलेंगे 6, ठीक। आगे बढ़ते हैं, Q को क्या मिला, 20% कम मिले R से, Q और R को कंपेयर कर रहे हैं, 20% इज 1/5, तो 5, एक कम मिलेगा Q को R से, तो ये हो जाएगा मेरे पास 4। और आगे बढ़ते हैं, R को 25% ज्यादा मिले S से, तो R और S 25% is nothing but 1/4, तो अगर S को 4 मिल रहे थे तो R को कितने मिल गए, 5, ठीक। P के मार्क्स हमें दिखा रखे हैं यार ये 480 है, हमें एस के मार्क्स बताने हैं, कितने में से हैं ये मैटर नहीं करता, इसकी जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि अगर हमें पी की वैल्यू मिल गई, ध्यान से समझेंगे, ये वाला मान मुझे पता है, सिक्स ratio किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, 480 को, कितने टाइम्स जाएगा, आप कहेंगे सर ये जाएगा मेरे पास एट, एट्टी टाइम्स। तो यहाँ से मैं क्यू के मार्क्स निकाल सकता हूँ, फाइव एट टू एट्टी करूंगा तो ये 400 हो जाएगा। फिर यहाँ पे 4 ratio, क्योंकि ये क्यू के ही मार्क्स हैं, क्योंकि पी से क्यू पे गया, क्यू से आर पे जाऊंगा, आर से एस पे जाऊंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। ये 400 मार्क्स हैं क्यू के, 4 ratio 400 को रिप्रेजेंट करेगा, 1 ratio 100, तो यहाँ पे 5 ratio किसके बराबर, 500 के बराबर। आर के मार्क्स कितने आ गए, 500, 5 ratio है, आर के मार्क्स है 500, तो 1 ratio मेरा किसके बराबर है, 5 के बराबर, 100 के बराबर ही है। तो मेरे पास एस के मार्क्स कितने होंगे, 4 इंटू हंड्रेड दैट इज 400। तो मेरा आंसर ये आ जाएगा। ये मैंने डायरेक्टली करता चला गया मैं, लेकिन जनरली इस तरह के क्वेश्चंस को हम इस तरीके से एक एक वैल्यू निकाल के नहीं करते हैं, बहुत लेंदी हो जाता है। बेस्ट मेथड क्या रहता है, आप ध्यान से समझेंगे। अभी मैं ये वाला पार्ट हटा रहा हूँ जो मैंने अभी तरीका बताया आपको, वो करने की जरूरत भी नहीं है कि एक एक करके सबके निकालें। देखो अगर ऐसा सीक्वेंस हो, पी से जा रहे हैं क्यू, क्यू से जा रहे हैं आर, आर से जा रहे हैं एस, अगर ऐसा कुछ दे रखा हो तो उस केस में मुझे डायरेक्टली किसका रिलेशन निकालना हो, पी से लेके एस का, एक्सट्रीम ये वाला एंड और एक्सट्रीम ये वाला एंड, तो हमें कुछ नहीं करना होता। पी के लिए इन तीनों ratio को मल्टीप्लाई और एस के लिए हम इन तीनों ratio को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये होगा six into four into five ratio, ये पी का ratio होगा और एस का जो ratio होगा वो होगा मेरे पास five into five into four. यहाँ पे मैं लिख रहा हूं वरना क्रॉस में चीजें कट भी जाती हैं। आप यहाँ पे कट करेंगे, आप देखेंगे ये 5 से 5 एलिमिनेट हो गया, मेरा 4 से 4 एलिमिनेट हो गया। तो P के मार्क्स और S के मार्क्स का ratio कितना आ गया, 6 ratio 5। P के मार्क्स दे रखे थे मुझे 480, तो 6 ratio 480 को रिप्रेजेंट करेगा और 5 ratio किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास, हाँ ये हो जाएगा 80 टाइम्स जा रहा है तो 80 टाइम्स मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा मेरा 400। क्वेश्चन हो गया खत्म, क्लियर हो गया सबको। ऐसे यहाँ पे आर एस की जगह एस और टी का ratio दे देते हैं तो फिर क्या होता, फिर पी और टी के अंदर अगर वो निकालना होता तो यहाँ से लेके यहाँ तक का सारा पी के लिए और यहाँ से लेके यहाँ तक का सारा टी के लिए, राइट। कई बार ऐसा भी होता है कि पी और आर का पूछ लेते हैं, तो पी और आर का पूछते तो पी क्यू आर का ही रिलेशन चल रहा है, आर और एस की जरूरत नहीं है, तो फिर हम इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये पी और आर का ratio आ जाता हमारे पास, ठीक है। बाकी कई बार ऐसा भी पूछ लेते हैं P ratio Q ratio S बता दो, ये क्या होगा, तो उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, फिर एक एक का वैल्यू निकालना पड़ेगा, उसका अलग प्रोसेस रहता है, ठीक है। उसमें आ, पूरा सांप वाला सिनेरियो रहता है। अगर आपने वो क्रैश कोर्स वाली video देखोगे तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा कैसे कैसे सवाल बनते हैं और हम किस किस तरीके से कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसमें आगे नहीं जा रहा, मैं इसे यहीं छोड़ के आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में कहता है तीन कैंडिडेट्स के बीच में इलेक्शन होता है, पी क्यू एंड आर। 20% जो वोट्स की गई वो इनवैलिड हो गई, जो वैलिड वोट्स हैं उसमें पी को कितनी मिली, 30% मिली, रिमेनिंग वोट्स।
क्यू और आर के बीच में शेयर की गई in the ratio of 11 ratio 9, ठीक है। अगर पी को 150 वोट्स कम मिली हैं किससे, आर से, तो हमें बताना है कि टोटल नंबर ऑफ वोट्स कितनी डाली गई थी। अब किस तरीके से करते हैं इस तरह के क्वेश्चंस में, हम टोटल वोट्स को क्या मान लेते हैं, टोटल वोट्स को मान लेते हैं हम 100%, ठीक। 20% इनवैलिड हो गई तो कितनी बची मेरे पास, 80 बची। ratio में चल रहा है ये सारा का सारा, ठीक है। ये हो गई वैलिड वोट्स। वैलिड वोट्स का पी को कितना मिला, हमें क्वेश्चन में दे रखा है 30%, तो अगर मैं इसका 30% निकालूंगा तो एट थ्री जो ट्वेंटी फोर, तो पी को कितनी वोट्स मिली होंगी, 24 ratio. बची हुई वोट्स किसे मिली होंगी, हमें क्यू और आर को मिली होगी। टोटल क्यू और आर को मिला के कितनी मिलेगी, 80 में से अगर 24 को आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो बचेगा 56 वोट्स। क्लियर। अब क्यू और आर में जो वोट बचे किस ratio में है, 11 ratio 9 में। अगर 11 और 9 को सम अप करूं मैं तो ये हो जाएगा 20 ratio. 20 ratio किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, 56 को, तो 1 ratio मेरा किसे रिप्रेजेंट करेगा, 1.8 को, है ना। तो दोनों की इंडिविजुअल वोट्स निकालने के लिए मुझे 1.8 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पी को किससे कम वोट मिली है, आर से 150 वोट्स कम मिली है। पी का ratio पता है मुझे, आर का अगर मैं ratio निकालूं तो 9 इंटू वन पॉइंट एट अगर मैं करूंगा तो वैल्यू क्या आएगी, नाइन एट जा सेवेंटी टू, टू कैरी फॉरवर्ड, मेरे पास नाइन टू जा एट्टीन और टू ट्वेंटी, ये मेरे पास हो गई आर की वोट्स। आ, मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया क्या, एक सेकेंड, 9 और 11 और 9 20, 2.8 है, ये थोड़ा सा गलती हो गई यहाँ पे, प्लीज करेक्ट दिस। 2.8 टाइम्स, अगर 2.8 को मल्टीप्लाई करूंगा 9 से, नाइन जो सेवेंटी टू और 18 और 7 25, तो डिफरेंस कितना आया, आर को कितनी वोट ज्यादा मिली, 1.2 ratio पी से। 1.2 ratio किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, 150 को। अगर हमें 100 ratio निकालना है तो वो क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे 12 से काटूंगा तो एक जीरो लग जाएगी, 12 से पूरा का पूरा मेरा ये एलिमिनेट हो जाएगा, 12 वन जो ट्वेल्व, थर्टी, टू जा और फाइव जा, 125 इंटू हंड्रेड कर दूंगा तो 12500। तो टोटल वोट्स कितनी रही होंगी, 12500। ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आएगा।
चलें क्या आगे अब हम, अब इसे दूसरे तरीके से यहाँ पे मैंने टोटल वोट्स को लेके करा था, वरना आप वैलिड वोट्स को मान के फिर आगे क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, फिर टोटल वोट्स निकाल लेते हैं। ठीक है, वैलिड वोट्स को 100 ratio मान के भी इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। उसमें कई बार कुछ एस्पिरेंट्स गलती कर देते हैं करते टाइम, इसलिए मैंने पूरा एक एक चीज को निकालते हुए क्वेश्चन सोल्व करा। आपको पता भी चल गया होगा किस तरीके से हम इलेक्शन वाले क्वेश्चंस करते हैं। क्वेश्चन में कहता है ए 5% ज्यादा है बी से और बी 10% ज्यादा है सी से। हमें बताना है कि ए कितने परसेंट ज्यादा है सी से। तो अगर ए 5% ज्यादा है बी से तो 5% इज वन बाई ट्वेंटी, तो ये 20 होगा तो ये 21 हो जाएगा, है ना। फिर बी 10% ज्यादा है सी से, 10% इज वन बाई टेन, तो ये 10 होगा तो ये 11 हो जाएगा। ए और सी को कंपेयर करना है, कैसे करेंगे? इनके बीच की दीवार है बी, दोनों बी से जुड़े हुए हैं, बी का ratio बराबर करना पड़ेगा। इसमें किससे गुना, इसमें 11 से गुना और इसमें 20 से गुना, जिससे कि ये वाला पार्ट इधर मल्टीप्लाई, ये वाला पार्ट इधर मल्टीप्लाई, ratio हो गए मेंटेन। कम ए और सी का बताना है तो ए कितना हो गया 21 इंटू इलेवन, ये वाली वैल्यू हो जाएगी मेरे पास 231, और ये कितना हो जाएगा 20 इंटू में 10, ये हो जाएगा 200। ये ए और सी का ratio आ गया। सी से कितना ज्यादा है ए, 31 ज्यादा है 200 पे, तो 2 पे 15.5%। This will be my answer. कैसे करेंगे, 31 डिवाइडेड बाय 200 इंटू में 100%, तो ये कट जाएगा 231 by 2, that is 15.5। I hope clear है सभी लोगों को। जब स्पीड आपकी अच्छी बन जाती है तो आप ये सारी चीजें, ये इधर वाला पार्ट आप नहीं लिखते हैं, आप डायरेक्टली कर लेते हैं कि 200 पे अगर 31 ज्यादा है तो 100 पे कितना ज्यादा होगा, 15.5 ज्यादा होगा, 15.5% ही मेरा आंसर आ जाएगा। 100 पे कितना ज्यादा है वही हमारा इंक्रीज बताता है कि कितने परसेंट ज्यादा है, या 100 पे जितना कम हो उतना परसेंटेज डिक्रीज बताता है। क्वेश्चन में कहता है एक स्कूल के अंदर 60% तो लड़के हैं, 40% बॉय पास हो गए, 35% टोटल स्टूडेंट्स के पास हो गए, तो हमें बताना है कि कितने परसेंट लड़कियां फेल हुई हैं। अब मल्टीपल तरीके हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के, हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन की मदद से भी कर सकते हैं, हम बेसिक से भी कर सकते हैं। आप देखो फटाफट से ट्राई करके बताओ कि क्या आंसर आना चाहिए।
अब इसमें लॉजिकली अगर इस क्वेश्चन को देखूं, देखो ऑप्शंस बहुत दूरी पे हैं, ऑल्दो एग्जाम में ये तरीका हो सकता है आपको स्ट्राइक ना करें, मैं फिर भी बता देता हूं डायरेक्टली अगर मुझे करना होता। बॉयज कितने परसेंट पास हैं? 40% पास हैं। एवरेज में कितने परसेंट लोग पास हैं बॉयज और गर्ल्स का मिला के? 35%। तो बॉयज ज्यादा पास है एवरेज से, तो इसका मतलब जो गर्ल्स पास हुई होंगी वो क्या हुई होंगी? 35% से कम हुई होंगी, तभी तो मेरे पास जो एवरेज बना बॉयज और गर्ल्स का Percentage का वो 35% बना है ना। तो मेरे पास जो गर्ल्स पास हुई है वो 35% से कम है। क्वेश्चन पढ़ते ही मैं बोल सकता हूं। और अगर चारों ऑप्शन से आ, मैं चलूं, ये गर्ल्स पास का है तो फेल जो हुई होंगी गर्ल्स वो कितनी हुई होंगी? आप कहेंगे सर वो 65% से ज्यादा फेल हुई होंगी। और वो क्या आंसर आ जाएगा? चार ऑप्शन में जाएंगे, एक ही ऑप्शन ऐसा है जो इसे सेटिस्फाई करता है, that is option number C. Question हो गया मेरा खत्म। ये देखने पे हम सोच सकते हैं, बट एग्जाम में दिमाग इतना नहीं चलेगा, आप बेसिक से ही करेंगे तो बेसिक से सीख लो, ठीक। मैं मान लेता हूं जब भी 60% की बात कर रहे हैं तो टोटल स्टूडेंट्स मैं मान लेता हूं स्कूल में है 100, बॉय हो गए 60% तो 60 और गर्ल्स हो गई मेरे पास 40% तो होगा 40। तो आ, कितने परसेंट बॉय पास है? दैट इज 40% पास है, तो इसका 40% निकालूंगा तो 24 आ जाएगा मेरे पास। फेल वाला बाद में देखेंगे। टोटल स्टूडेंट्स का 35% पास है, तो टोटल पास स्टूडेंट्स कितने हो गए मेरे पास? 35 हो गए। तो हमें बताना है कि कितनी परसेंट गर्ल्स फेल हैं। आप कहेंगे सर टोटल स्टूडेंट 35 पास है, बॉयज 24 पास है, तो गर्ल्स कितनी पास होंगी? 35 में से 25, 24 को घटाऊंगा तो मेरे पास जो गर्ल्स पास होंगी वो हो जाएंगी 35 माइनस 24 दैट इज 11। बहुत इजी तरीके से कर रहा हूं मैं। 40 में से 11 को घटाओगे तो गर्ल्स कितनी फेल हो गई? 29 फेल हो गई। कितने परसेंट फेल हो गई? गर्ल्स थी मेरे पास 40, 29 फेल हुई हैं, तो 29 डिवाइडेड बाय 40 इंटू में 100, ये आ जाएगा मेरे पास 5 डिवाइडेड बाय 2, 145 बाय 2 दैट इज 72.5%। क्या क्वेश्चन सभी लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया? मेरा क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू यहाँ पे 100 मान के करा, आप कुछ भी वैल्यू मान सकते थे, आप चाहते तो डायरेक्टली फ्रैक्शंस में करके कर सकते थे, बहुत तरीके होते हैं करने के। अभी बहुत बिगिनिंग स्टेज पे मैं आपको बिल्कुल बेसिक तरीके से बता रहा हूँ, एग्जाम बेस्ड अप्रोच अगर आप बिगिनर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, एक नंबर को हमने दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया, किसमें? फाइव ratio सिक्स में। 60% of first part and 50% of second part, ये किस, किसके बराबर है? इनका सम ये हमारा 84 के बराबर है। बोथ पार्ट्स को हमने 10 से अगर इंक्रीज कर दिया तो रिस्पेक्टिव ratio क्या होगा ओल्ड सम का और न्यू सम का नंबर्स का? कैसे सोल्व करेंगे? अच्छा, एक चीज तो मेरे दिमाग में आएगी अगर मैं इस क्वेश्चन को सोल्व करने ही जा रहा हूं। एक नंबर को मैंने अगर दो पार्ट में स्प्लिट करा है फाइव ratio सिक्स में, तो नंबर मेरे पास क्या होगा?
दोनों पार्ट का सम या फिर नंबर जो होगा वो मेरे चांसेस है कि 11 का मल्टीपल होगा। हमसे पूछा है कि ratio बता दो sum of old number and new number में, तो चांसेस हैं, 100% श्योरिटी से नहीं कह रहा, लेकिन चांसेस हैं जो मेरा नंबर होगा ना ओल्ड वो 11 का मल्टीपल होगा, और जब मैं ratio निकालूंगा तो हो सकता है 11 इंटैक्ट रह जाए, तो मेरा जो ये वाला पार्ट है वो 11 का मल्टीपल हो। चार ऑप्शंस में अगर देखूंगा, अगर मुझे तुक्के से लगाना होगा तो ऑप्शन नंबर डी मार्क करके मैं आगे चला जाऊंगा, क्वेश्चन मेरा खत्म हो चुका है। ठीक है, अगर मुझे हिट एंड ट्रायल करना होगा, सोल्व तो हम बेसिकली पूरा करेंगे, तो अब पूरा सोल्व करके देख लेते हैं कि क्या यही आ रहा है या कुछ आ रहा है। ठीक है, नंबर है, दो पार्ट में स्प्लिट करा, पार्ट वन पार्ट टू, किस ratio में, फाइव ratio सिक्स में। ठीक है, अगर मैं 60% निकालूं फर्स्ट पार्ट का तो इसका 60% हो जाएगा मेरे पास 3, और अगर मैं 50% निकालूं सेकंड पार्ट का तो ये भी मेरे पास कितना हो जाएगा 3। ठीक है, इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो ये हो जाएगा मेरे पास 6 ratio. ये कहता है कि ये किसके बराबर है, इन दोनों का सम 84 के बराबर है, तो एक ratio किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास फोर्टीन टाइम्स इंटू में एक ratio हो गया 14 के बराबर। तो अगर मैं नंबर निकालना चाहूँ अपना या ओरिजिनल सम निकालना चाहूँ तो 5 प्लस 6 डेट इज 11, 11 इंटू में 14, ये मेरा ओल्ड नंबर क्या आया 11 इंटू में 14। अब कहता है कि हमारे पास जो है दोनों नंबर्स को अगर मैं क्या कर दूं, दोनों नंबर्स में 10 को इंक्रीज कर दूं, तो पहला नंबर क्या है, ये 5 है, 5 इंटू में 14 प्लस 10, और दूसरा नंबर क्या है मेरे पास 6 ratio था, 14 से मल्टीप्लाई करके एग्जैक्ट नंबर मिलेगा दूसरे पार्ट में 6 इंटू फोर्टीन प्लस टेन। तो ये मेरे पास जो नए दो नंबर्स बने उनका सम आ गया। इन दोनों का ratio बताना है, सॉल्व करेंगे फटाफट से। आप देखेंगे सारी चीजें 2 से कट जाएंगी, तो ये मेरे पास क्या आएगा, यहाँ पे आएगा 7 7 5 7 और यहाँ पे आएगा 5। तो मेरे पास 77 ratio 35 प्लस 5 40 और यहाँ पे 42 प्लस 5 डेट इज 47, तो ये आ गया 87। बल्कि इतना भी करने की जरूरत नहीं थी, मैंने थोड़ा सा यहाँ पे ये बड़ा कर दिया। देखो दोनों अगर पार्ट्स में मैं 10 10 ऐड करूंगा तो टोटल वाले पार्ट में कितना ऐड हो जाएगा, 20 ऐड हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। तो मैं इसे इतना ना करते हुए भी मैं इसे थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर देता हूं, मुझे कुछ नहीं करने की जरूरत। मैं कहूंगा दोनों पार्ट में अगर 10 10 ऐड करूंगा तो टोटल में कितना 20 ऐड होगा, तो ये होगा 11 इंटू फोर्टीन प्लस ट्वेंटी। ऐसे भी तो सोच सकते थे हम। और मेरे पास यहाँ पे 2 से काटता तो 7 7 और ये 10, और वैल्यू कितनी होगी मेरे पास 77 ratio 87।
क्लियर है सभी लोगों को? नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। अगला सवाल हमारे पास बिल्कुल सिंपल सा सवाल कहता है, एक वेजिटेबल सेलर क्या करता है, कुछ एप्पल्स को सेल करता है, ठीक है। आ, अगर वो 50% एप्पल्स बेच देता है उसके बाद भी उस पर 650 एप्पल्स बचते हैं, तो ओरिजिनली कितने थे? आप कहेंगे सर 50% एप्पल्स किसके बराबर, 650 के बराबर, तो टोटल कितने होते हैं, 100% होते हैं, तो इंटू टू करना पड़ेगा, इंटू टू कर दो तो ये आ गया 1300। तो ओरिजिनली इतने रहे होंगे। बिना पेन चलाए इस क्वेश्चन का आंसर किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी है, कहता है सन्नी और बन्नी दो लोग हैं, उनके पास टोटल इतना पैसा है, two by nine of Sunny's amount ये बराबर है seven by three of Bunny's amount, तो बन्नी के पास टोटल कितना पैसा है? तो two by nine of Sunny equals to seven by three of Bunny. Solve करेंगे, यहाँ पे थ्री से काटूंगा थ्री, और यहाँ पे twenty one divided by two is Sunny ratio Bunny, है ना। कंबाइंड टोटल कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री ratio किसके बराबर दे रखा है हमें, ये थ्री फोर फाइव जीरो के बराबर दे रखा है। हमें बताना बन्नी के पास कितना है, तो टू ratio के बराबर है, तो टू ratio का मान निकालेंगे। एक ratio किसके बराबर, ट्वेंटी थ्री से अगर मैं इसे काटूंगा तो मेरे पास ये फिफ्टीन वन फिफ्टी टाइम्स जा रहा है, तो two ratio two into one fifty three hundred. Question हो गया खत्म। ठीक, कोई दिमाग ज्यादा लगाने की जरूरत नहीं है। ऑप्शंस भी बहुत ज्यादा दूरी पे थे, तो अगर 21 ratio टू हमें दिख गया था, 23 ratio इसके बराबर है, तो टू ratio बताना था, तो ऑब्वियसली मैं चारों ऑप्शन से देखते ही कह सकता था कि भैया 300 के आसपास ही वैल्यू जाएगी, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज तो जा ही नहीं सकती। बट जरूरत क्या है देखने की जब आंसर ही आ रहा है दो लाइन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहता है एक लॉक मेकिंग फैक्ट्री है, 5% of total produced locks defective है, 80% नॉन डिफेक्टिव लॉक्स को एक्सपोर्ट किया गया, 85,500 नॉन डिफेक्टिव लॉक्स को एक्सपोर्ट नहीं किया गया, तो कितने लॉक्स प्रोड्यूस हुए थे? तो डायरेक्टली कर सकते हैं भैया, मैं मान लेता हूं टोटल लॉक्स जो प्रोड्यूस हुए वो एल है, ठीक है। पांच परसेंट डिफेक्टिव है तो नॉन डिफेक्टिव कितने हैं, ninety five percent, ninety five by hundred. आगे बढ़ते हैं, अब नॉन डिफेक्टिव में कितने परसेंट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम, एट्टी परसेंट को। कितने परसेंट को नहीं करेंगे इसमें से, इसमें से हम 80 को एक्सपोर्ट कर देंगे, 20% को एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, तो 20 बाय हंड्रेड। और ये वो है जो एक्सपोर्ट नहीं हुए, वो वैल्यू दे रखी है eight five five जीरो जीरो। हमें इसका मान बताना है। खत्म हो गया क्वेश्चन। ये सारे फ्रैक्शन मैंने पूरे पूरे लिख दिए, वरना इसकी जरूरत नहीं थी, ठीक है। यहां से काटूंगा तो ये पांच आ जाएगा, पांच से इसे काटूंगा तो ये उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। तो लॉग्स कितने आ जाएंगे, दो जीरो उधर जाके मल्टीप्लाई होंगी, तो चार जीरो तो मेरे आंसर में आएंगी आएंगी, ठीक है। चार जीरो कौन कौन से ऑप्शन में है, एक दो तीन इसमें नहीं है, बस यही आंसर हो सकता है फोर्टी फाइव, यही आंसर आ गया मेरा, ठीक है। क्योंकि नाइनटीन है, एट फिफ्टी फाइव नाइनटीन से कटेगा, चार जीरो तो फिक्स आनी आनी है लास्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पढ़ो और करो। देखो क्वेश्चन में कहता है एक कंटेस्ट है, एक पार्टिसिपेंट ने थर्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करे लेकिन थर्टी पॉइंट से फेल हो गया। जो सेकंड कैंडिडेट है उसने थर्टी पॉइंट्स ज्यादा स्कोर करे क्वालिफाइंग मार्क्स से और उसने फोर्टी फाइव परसेंट टोटल स्कोर किया। तो हमें बताना है क्वालिफाइंग पॉइंट क्या है या क्वालिफाइंग मार्क्स क्या है। हम कहेंगे यहाँ पे देखो ये ए है और ये बी है, इसने थर्टी परसेंट स्कोर करे, इसने फोर्टी फाइव परसेंट स्कोर करे, है ना। इसके क्वालिफाइंग मार्क पॉइंट्स या क्वालिफाइंग मार्क्स पॉइंट्स मान लेते हैं यहाँ पे, इसके क्या है, ये फेल है ये पास है, तो क्वालिफाइंग पॉइंट्स बीच में पड़ रहा होगा। ये कितने पॉइंट से फेल हुआ, थर्टी से। ये कितने पॉइंट ज्यादा लेके आया क्वालिफाइंग पॉइंट से, थर्टी। तो मैं कहूंगा यहाँ पे टोटल का फिफ्टीन परसेंट आ गया इन दोनों का डिफरेंस। फिफ्टीन परसेंट ऑफ पॉइंट्स वो किसके बराबर है, thirty plus thirty that is sixty points के बराबर है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, हमें क्वालिफाइंग पॉइंट्स कितने हैं ये वैल्यू हमें बतानी है। तो कैसे सोल्व करेंगे, अगर फिफ्टीन परसेंट सिक्सटी के बराबर थर्टी परसेंट किसके बराबर हो जाएगा, आप कहेंगे सर वन ट्वेंटी के बराबर, टू से मल्टीप्लाई कर दिया और इसमें तीस जुड़ जाए तो क्वालिफाइंग पॉइंट पर जुड़ पहुंच जाएंगे हम। तो इसमें भी plus thirty plus thirty qualifying points कितने हो गए मेरे पास, वन फिफ्टी। क्वेश्चन खत्म हो गया। क्लियर है या नहीं है? टोटल पॉइंट्स पूछ लेते तो यहां से हम सोल्व करके निकाल लेते, वो आ जाता मेरा फोर हंड्रेड, है ना, एक परसेंट चार के बराबर आता, तो टोटल पॉइंट्स भी निकाल सकते थे। क्वालिफाइंग Percentage भी हमसे पूछ सकता था, क्वालिफाइंग परसेंट पूछता तो हम कैसे करते हैं, आप कहते हैं सर फिफ्टीन परसेंट सिक्सटी पॉइंट्स के बराबर है, तो मैं डायरेक्टली यहां से क्या करता, मैं कहता थर्टी पॉइंट्स किसके बराबर होगा, fifteen by two that is seven point five percent के बराबर। थर्टी में सेवन पॉइंट फाइव जोड़ देता तो मेरे पास फोर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट आ जाता, ठीक है। सारी चीजें ना निकालनी थी, डायरेक्टली क्वालिफाइंग Percentage पूछ लेता तो फोर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट आता मेरा। डिपेंड करता है क्वेश्चन में क्या पूछा, उस हिसाब से हम सॉल्यूशन उसका लिखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में कहता है एक स्टूडेंट ने एक नंबर को टू बाई सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया instead of five by seven, तो percentage एरर क्या होगा? ध्यान से समझेंगे। नंबर मैं कुछ भी मान सकता हूं, आपने कहा मेरा नंबर था, हमने क्या करा उसे मल्टीप्लाई कर दिया टू बाई सेवन से, करना था किससे, फाइव बाई सेवन से, ये आना चाहिए था रिजल्ट, आया ये। तो ये मेरी करेक्ट वैल्यू है, ये मेरी रॉन्ग वैल्यू है, है ना। हमें percentage एरर बताना है, percentage में है तो हम फ्रैक्शंस में चीजों को लिख सकते हैं। नंबर वाला पार्ट कट जाएगा मेरा। अब इसे अगर सेवन से सेवन काटूं तो सेवन से सेवन भी कट गया। तो करेक्ट वैल्यू मेरी जहां फाइव ratio आनी चाहिए थी, रॉन्ग वैल्यू मेरी कितनी आई, टू आई। कितना एरर आया, तो जब भी एरर निकालेंगे वो होता है correct value minus wrong value divided by correct value into में हंड्रेड परसेंट। करेक्ट वैल्यू से कंपेयर करके हम हमेशा एरर को निकालते हैं। यहाँ पे कुछ लोग गलती कर देते हैं, रॉन्ग वैल्यू नीचे ले लेते हैं, वो गलत हो जाता है। तो मेरे पास यहाँ पे correct value is five, wrong value is two, तो five minus two divided by five into में हंड्रेड, और ये कितना आ जाएगा सिक्सटी परसेंट। ठीक है, बाकी क्वेश्चन में ये समझाने के लिए लिखा है, देखिए देखिए भी कर सकते थे। टू ratio फाइव आया अगर, तो मैं कहूंगा गैप कितने का है, तीन का, तीन कम जा रहा है तो तीन भाग पांच कितना होता है, सिक्सटी परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम मूव करते हैं। आई होप यहाँ तक सबको सब कुछ समझ में आ रहा है और क्वेश्चंस भी आप इजीली कर पा रहे हो। एक सिटी की पॉपुलेशन दे रखी है हमें वन लाख फोर्टी एट थाउजेंड, जिसमें से सेवेंटी एट थाउजेंड मेल्स हैं, फोर्टी परसेंट पॉपुलेशन लिटरेट है, फिफ्टी फाइव परसेंट मेल्स लिटरेट है। तो हमें बताना है number of females who are literate. अब देखो कितना आसान सा सवाल है, अगर इलिटरेट पूछ लेता तो थोड़ा दिमाग भी लगाना पड़ता। पॉपुलेशन टोटल दे रखी है, उसमें लिटरेट कितने हैं ये बता रखा है, ठीक है। मेल पॉपुलेशन दे रखी है, उसमें लिटरेट कितने हैं ये भी बता रखा है। फीमेल लिटरेट्स बताने कितने होंगे, तो कैसे सोल्व करेंगे आप? आप कहेंगे सर टोटल लिटरेट्स कितने हो गए, वन लाख फोर्टी एट थाउजेंड का अगर मैं फोर्टी परसेंट निकालूं तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। अगर आपको जीरो में खेलना है खेलो, वरना आप एलिमिनेट भी कर सकते हो। तो फोर्टी परसेंट इसका निकालूंगा तो दो जीरो से परसेंट कट जाएगा, मेरे पास आएगा वन फोर एट जीरो इंटू में फोर्टी। ठीक है, टोटल लिटरेट पॉपुलेशन। इसमें अगर मेल लिटरेट पॉपुलेशन को हटा दूं तो मेल है सेवेंटी एट थाउजेंड, इसमें फिफ्टी फाइव परसेंट लिटरेसी है तो सेवन एट्टी इंटू में फिफ्टी फाइव लिख सकता हूं, तो ये आ जाएगी मेरी फीमेल लिटरेट पॉपुलेशन। क्वेश्चन खत्म हो गया हमारा। ठीक है, अब इसे सोल्व करने के लिए चार ऑप्शंस दे रखे हैं। देखो लास्ट में तो दो जीरो सबके पास है, लेकिन यूनिट डिजिट उसके बाद वाली डिफरेंट है, तो लास्ट की दो जीरो छोड़ के अगर यूनिट डिजिट निकाली जाए तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो फटाफट से सोल्व कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। दो जीरो यहाँ पे एज it is रही, कोई दिक्कत नहीं है। चार को आठ से करूंगा बत्तीस, तो यूनिट डिजिट आएगी टू, दो जीरो। अब यहाँ पे अगर मैं सोल्व करता हूँ तो मेरे पास 55 से जीरो से करूंगा जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। एट से करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू आएगी फोर फोर्टी, तो मेरे पास एक और जीरो आएगी, तो मेरे पास यहाँ पे फोर कैरी फॉरवर्ड हो गया, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फोर नाइन, ये वाली वैल्यू मेरे पास बनेगी। तो अगर मैं यहाँ पे 200 है, 200 में से 900 को घटा रहा हूँ तो बेसिकली यहाँ पे ये वाली वैल्यू बढ़ी है तो ये 12 बन जाएगा, यूनिट डिजिट के कंसेप्ट में पढ़ते हैं। तो लास्ट में जो लास्ट की तीन वैल्यू होंगी वो होगी 300। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट होगा। ऑल्दो पूरी कैलकुलेशन भी कर सकते थे, सिंपल थी, बट मैंने फिर भी आपको बताया कि यूनिट डिजिट वाला मेथड भी यहाँ पे देखा जा सकता था ऑप्शंस की मदद लेके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहता है पेट्रोल के प्राइस 60% इंक्रीज हो गए, एक इंसान को अपनी कंजम्पशन कितनी डिक्रीज करनी चाहिए जिससे कि उसका जो एक्सपेंडिचर है पेट्रोल पे वो अफेक्ट ना हो। हमने मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था आपको प्राइस इनटू क्वांटिटी क्या होता है, अमाउंट जो हम पे कर रहे हैं। इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, अमाउंट क्या है मेरा एक्सपेंस जो मैं पे कर रहा हूं, ठीक है, प्राइस एज इट इज रख सकते हैं, क्वांटिटी को मैं कंजम्पशन भी लिख सकता हूं कि कितना हम कंज्यूम कर रहे हैं, जैसे पर लीटर प्राइस क्या है पेट्रोल का, उसमें कितने लीटर हम कंज्यूम कर रहे हैं, तो उस हिसाब से हमें पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर ये एक्सपेंस मेरा कांस्टेंट हो गया तो मैं कह सकता हूं कि प्राइस इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा कंजम्पशन के, राइट। अब इसी तरीके से हम सोल्व कर लेंगे क्वेश्चन को। प्राइस राइज करा 60% से, 60% होता है थ्री बाई फाइव, तो पहले फाइव था और तो अब कितना हो गया ये थ्री बढ़ के एट। ये प्राइस का ratio है तो कंजम्पशन का ratio कितना हो जाएगा, इसका इनवर्स, क्योंकि एक्सपेंस सेम रखना है तो ये हो जाएगा एट ratio फाइव। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें बताना है कि कितना परसेंट हमें कंजम्पशन कम करनी पड़ेगी। तो कितने परसेंट कम होगी, पहले आठ थी अब हो गई पांच, तो तीन से घट गई, तीन भाग आठ कितना होता है 37.5%, ये हम याद करके चलते हैं, यही मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हम मूव करते हैं। कहता है 25% of a number when subtracted from 100 gives the number itself, find the number. एक नंबर के 25% को 100 में से अगर हम घटाते हैं तो सेम नंबर मिलता है, तो नंबर क्या होगा? तो मैं कह सकता हूं 100 में से उसका 25% एक नंबर का घटाया तो मुझे नंबर ही मिल गया। नंबर अपने आप का 100% लिख सकता हूं, ठीक है। तो 125% ऑफ एक्स ये किसके बराबर, 100 के बराबर। सोल्व करेंगे तो मेरे पास यहाँ पे 5 आएगा, या फिर आप 25% इसे Percentage में लिख लो, या फिर आप डायरेक्टली भी लिख सकते थे कि 100 minus twenty five percent is nothing but one by four x, और ये किसके बराबर हो गया एक्स के।
ठीक है, क्वेश्चन हो गया खत्म। ओरली करने का तरीका कि 25% इसमें घटा रहा हूं तो नंबर आ रहा है, तो 25% एक्चुअल नंबर में जोड़ दूं तो 125% ऑफ नंबर 100 के बराबर है। ठीक है, तो चार ऑप्शन में किसका 125% 100 बनेगा, ऑप्शन देखते ही आप 80 मार्क कर सकते हैं। देखो क्वेश्चन में कहता है दो स्टूडेंट्स एग्जाम में अपीयर होते हैं, एक स्टूडेंट के मार्क्स 15 ज्यादा हैं किससे, दूसरे से, और जिस स्टूडेंट के मार्क्स 15 ज्यादा हैं दूसरे से उसके 55% है मार्क्स उन दोनों के मार्क्स के सम के। तो हमें बताना है कि कितने कितने मार्क्स उन दोनों ने स्कोर किए। दो तरीके से कर सकते हैं। एक तरीका तो यह है कि भैया सम को अगर सम ऑफ मार्क्स में अगर 100% मान लूं तो मेरे पास जो लड़का है जिसके ज़्यादा है उसका 55% है, तो दूसरे वाले का कितना रहा होगा, 45% रहा होगा, है ना। अगर मैं यहाँ से सोल्व करूँ तो डिफरेंस कितना आ गया, 10% मार्क्स का दोनों में, टोटल मार्क्स है 10% का। 10% किसके बराबर है, 15 मार्क्स के बराबर है, तो 1% किसके बराबर हो गया, 1.5 के बराबर हो गया। अगर 1.5 के बराबर एक है तो 55% किसके बराबर होगा, 1.5, 55 में करूंगा तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 82.5, और 45 में करूंगा 1.5 तो कितना आ जाएगा, 82.5। चार ऑप्शन में एक में ही है तो यही आंसर आ जाएगा। ये वो तरीका है जो मैंने दूसरे तरीके से कराया। अभी पहले भी एक क्वेश्चन आया था इस टाइप का, वो मैंने अलग मेथड से कराया था, उस टाइम पे उस तरीके से दिमाग चल रहा था, अभी मैंने ऐसे कर लिया। वैसे करना चाहो तो आप वैसे भी कर सकते थे इस सवाल को, कोई दिक्कत नहीं थी। ठीक है, आप कहते हैं सर जिसके ज़्यादा मार्क्स हैं उसे बी मान लेता हूँ, जिसके कम मार्क्स हैं उसे ए मान लेता हूँ। इसके 55% है टोटल के, तो 20 और ये हो जाएगा 11, इसे ब्रेक करूंगा 11 और ये हो गया 9। आ, इन दोनों के मार्क्स का डिफरेंस कितना है, दो ratio का, तो दो ratio किसके बराबर, 15 के बराबर। हमें किस किस का मान बताना है, अगर दो ratio 15 के बराबर है तो 11 ratio और 9 ratio का मान बताना है। एक ratio होगा 7.5, मल्टीप्लाई कर दो 82.5 और 40, हाँ 63 67.5। चलें आगे, वरना सम देख सकते थे कि दो ratio इतना है तो 20 ratio कितना होगा, दोनों का सम कितना होगा मेरे पास 150 होगा। टोटल मार्क्स दोनों के मिला के 150 आएंगे। चारों ऑप्शन में 150 किस किस में बन रहा है, एक ही ऑप्शन में बन रहा है तो वही करेक्ट है। जनरली एग्जामिनर ढंग से अगर पेपर बनाए तो सम दो ऑप्शन ऐसे जरूर देता है जिनका सम सेम आ रहा हो।
तो नहीं कर पाते। वरना अगर ratio भी देखें, हमारे पास दोनों के मार्क्स का ratio 11 ratio 9 आया, बड़े वाले का 11 और छोटे वाले का 9, ठीक है। अब इन्होंने बता नहीं रखा किस ratio में दे रखा, पहले छोटे वाले के दे रखे हैं या पहले बड़े वालों के, तो डायरेक्टली नहीं कर सकते ट्राई, ठीक है। बाकी आप ratio निकाल के देख देता नाइन ratio इलेवन जिसमें बन रहा है वो आंसर सही हो जाता आपका। मल्टीपल चीजें हैं अगर ईजी ऑप्शन हैं, मुश्किल ऑप्शन दे दिए तो पूरा सोल्व करना आपको आना चाहिए। और मुझे लगता है कि सोल्व करना मैक्सिमम केसेस में ईजी होता है सिंपल सवाल में, ज़्यादा इससे बेटर के दिमाग लगाओ, इससे बढ़िया बेसिक से सोल्व कर लो। अब क्या आता है, 65% of a number is subtracted from itself, जो रिजल्ट बनता है वो स्क्वायर रूट आ जाता है किसका, 784 का। तो हमें बताना है नंबर क्या होगा, कैसे सोल्व करेंगे। देखो 784 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 28 होता है, है ना। अगर अपने नंबर में से पैंसठ परसेंट को अपने आप में से घटा दिया तो कितना बचेगा, 35% ऑफ नंबर। सोल्व करके अपना आंसर निकाल सकते हैं। 35% को सेवन बाई ट्वेंटी लिख दूंगा, थर्टी फाइव बाई हंड्रेड होता, मैंने किससे काट दिया, 5 से काट दिया, 7 से काटूंगा 4 और नंबर मेरे पास कितना आ गया 80। क्वेश्चन हो गया खत्म। ये हमारे percentage के 20 क्वेश्चन थे जो कि कंपेरेटिवली काफी इजी थे। ratio में कुछ अच्छे लेवल के सवाल भी हैं, तो अभी ratio के सवाल हम देखेंगे और उसके बाद mixture के सवाल देखेंगे और आज की क्लास को हम वाइंड अप करेंगे। सबसे पहला सवाल है हमारे पास पार्टनरशिप टॉपिक से। क्या कहता है क्वेश्चन के अंदर, देखो पार्टनरशिप का सिंपल सा फंडा होता है, जो हमारा प्रॉफिट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम के। यहाँ पे प्रोपोर्शनल लिख रहा हूं, इक्वल नहीं लिख रहा, याद रखना। तो मैं कह सकता हूं अगर मेरे पास तीन तरह की चीजें चल रही हैं, मैंने कहा प्रॉफिट निकालना है P one ratio P two ratio P three, तीन लोगों के बीच में, तो एक इसके बराबर होगा investment one into time one ratio investment two into time two ratio investment three into time three. यही कंसेप्ट है पूरा का पूरा, इस पे पूरा चैप्टर बेस्ड है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या आता है कि हमारे पास तीन लोग हैं ए बी और सी, ठीक है। इन्होंने इन्वेस्टमेंट करी 45,000, 36,000 और 54,000 की, ठीक। टाइम भी दे रखा है इन्होंने, ए ने 4 इयर्स, बी ने 3 इयर्स और सी ने 2 इयर्स। तो हमें बताना है अगर बी का प्रॉफिट इतना है तो टोटल प्रॉफिट कितना होगा। अब देखो ध्यान से, जब मैं यहाँ पे सोल्व करूंगा investment into time, investment into time, investment into time, कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट में जो कॉमन चीजें होंगी वो तो कटेंगी ना मेरी, है ना, जो मल्टीपल कॉमन होंगे वो कटेंगे। तो इन्वेस्टमेंट का ratio कितना दे रखा, 45,000, 36,000, 54,000। तो अगर आप इसे सिंप्लीफाई करना चाहें तो मैं तीन जीरो तो पढ़ते पढ़ते एलिमिनेट कर सकता हूं। मैं लिख सकता हूं ए की इन्वेस्टमेंट 45, बी की 36 और सी की मेरे पास 54।
ये इन्वेस्टमेंट का ratio आ गया और ये अभी और कट सकता है, आप चाहें तो इसे नाइन से और काट सकते हैं, तो मेरे पास ये five ratio four ratio six भी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं टाइम का ratio दिखा लूं तो पहला चार साल के लिए था, दूसरा मेरे पास तीन साल के लिए था और तीसरा मेरे पास दो साल के लिए। अगर आप आगे अभी भी एलिमिनेट करना चाहें तो और कट जाएगा मेरा, जैसे ये चार से चार एलिमिनेट हो जाएगा और यहाँ पे ये छः और दो को काटूंगा चार से तो बचेगा तीन। तो मेरे पास जो फाइनल ratio बचा वो बचा five ratio three ratio three. B का जो प्रॉफिट था वो था एटीन हंड्रेड, ये हमें वन एट जीरो जीरो दे रखा है, तो एक ratio किसके बराबर हो गया मेरे पास, ये हो गया सिक्स हंड्रेड के बराबर। हमें बताना है टोटल प्रॉफिट, तो पांच और तीन आठ और तीन ग्यारह, इलेवन ratio किसके बराबर होगा, इंटू में सिक्स हंड्रेड कर देंगे तो sixty six hundred. This will be my answer. क्या क्वेश्चन क्लियर है सभी लोगों को? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहता है मैंगो और एप्पल के प्राइस का ratio थ्री ratio टू है। अगर टोटल प्राइस मैंगो और एप्पल का हंड्रेड है तो मेरे पास बताओ मैंगो का प्राइस क्या होगा। तो कंबाइंड प्राइस थ्री और टू फाइव ratio, ये हंड्रेड के बराबर, तो एक ratio किसके बराबर, ट्वेंटी के बराबर। मैंगो का प्राइस कितना है थ्री ratio, तो थ्री इंटू ट्वेंटी ये हो गया सिक्सटी। क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक, चलें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है जो प्रेजेंट एज का ratio है बबीता और सुनीता का वो सेवन ratio नाइन है। पांच साल पहले जो ratio था वो वन ratio टू था, तो प्रेजेंट एज बता दो बबीता की। तो यहाँ पे है बबीता और यहाँ पे है सुनीता। प्रेजेंट एज का ratio है seven ratio nine. Five years ago, direct भी कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, अभी डायरेक्ट भी बताऊंगा मैं। तो ये था वन ratio टू, तो हमें बताना है प्रेजेंट एज ऑफ बबीता। अगर बबीता की प्रेजेंट एज बतानी है तो आप देखेंगे ये सेवन ratio दे रखा है, चांसेस है जो बबीता की एज होगी सेवन का मल्टीपल होगा, और सेवन का मल्टीपल अगर मैं देखूं यहाँ पे तो मेरे पास कौन कौन से ऑप्शंस मिल रहे हैं मुझे, सेवन मिल रहा है, ठीक है, ट्वेंटी वन मिल रहा है और फोर्टीन मिल रहा है, तो तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तीनों में से कोई भी आंसर हो सकता है, डायरेक्टली नहीं कह सकते, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो पांच साल पहले की बात कर रहे हैं। आप एक चीज हमेशा ध्यान रखेंगे, दो लोगों की अगर एज दे रखी है, अगर मैं पांच साल पीछे जाऊंगा ना तो एज का डिफरेंस मेंटेन रहेगा। एक एग्जांपल से समझा लेता हूं। मैंने कहा मेरे पास दो लोग हैं, एक है राम और एक है श्याम। से राम की एज है अभी अट्ठारह साल और श्याम की एज है मेरे पास पंद्रह साल, है ना, ऐसी मान लिया। अगर मैं पांच साल पीछे भी चला जाऊं तो राम की एज कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे सर तेरह साल, और इनकी एज कितनी हो जाएगी दस साल। जो इनके एज का जो अभी डिफरेंस है डेट इज थ्री इयर्स का, क्या वो पांच साल पीछे जाने पे भी वही रहेगा, तीन साल का डिफरेंस? पांच साल आगे चले जाते तब भी जो एज का डिफरेंस है ये कांस्टेंट रहता है, कितने भी साल आप आगे जाओ या पीछे जाओ। अगर ये कांस्टेंट रहता है तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम ratio मेथड से ही करते हैं। मैं कहा पांच साल पहले उनकी एज का डिफरेंस कितना था, वन ratio, और यहाँ पे है कितना, टू ratio. तो ratio मेंटेन करने पड़ेंगे, ratio मेंटेन्ड नहीं है। अगर ratio मेंटेन करने पड़ेंगे तो ये वन है और ये टू है, तो इसमें टू बनाना पड़ेगा। तो इस पूरे में किससे मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। जैसे ही मैंने टू से मल्टीप्लाई करी तो ये हो जाएगा टू ratio. क्या एज का ratio मेंटेन हो गया? यहाँ पे भी मेरे पास अब गैप टू इयर्स का आ गया, टू ratio का आ गया, यहाँ पे भी एज का डिफरेंस टू इयर्स का आ गया, दोनों में ratio is maintained. आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। आप चाहे बबीता को ले लो चाहे आप सुनीता को ले लो, दोनों ही पांच साल पीछे जा रहे हैं। यहाँ पे नो ratio था, एज रह गई, अब चार ratio कितने पीछे हो गए हम, पांच ratio. पांच ratio किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, पांच साल को, तो एक ratio किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, एक साल को। तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी, present age of Babita is nothing but seven into one that is seven years. Question हो गया खत्म। कंसेप्ट क्लियर है या नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं मूव करता हूं। अब देखो ये अच्छा सवाल, अब तीन चार सवाल बहुत अच्छे आने वाले हैं ratio के। तरीका समझना आप कैसे करना है क्वेश्चन को सोल्व, तो एग्जाम में गलती नहीं करोगे आप। कहता है कि two P plus Q ratio Q plus R equals to Q minus P ratio Q minus R, ये किसके बराबर दे रखा है, फोर ratio थ्री के बराबर दे रखा है। हमें P ratio Q ratio R का मान बताना है कि क्या होगा। अब एक जनरल तरीका है कि मैं इसे पूरे को सोल्व करूं और फिर वैल्यू निकालूं, दैट इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड, मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो इक्वेशंस बनेंगी, जितने ratio होते हैं हमारे पास, जैसे यहाँ पे दो इक्वल्स टू के साइन है तो दो इक्वेशंस बनेंगी, तीन वेरिएबल है, फिर एक वेरिएबल की वैल्यू दूसरे वेरिएबल के टर्म्स में निकालूंगा, फिर दूसरे वेरिएबल की तीसरे में, फिर सोल्व करके फाइनली जाके मेरे पास ratio में आंसर निकलेगा। That is a very complicated method. या फिर हम कुछ ट्रिक्स वगैरह यूज करके भी निकाल सकते हैं, वो पॉसिबल है बट नॉट रिकमेंडेड. मैं आपको सीधा सीधा तरीका बताता हूं इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। इस क्वेश्चन को करते हैं हम ऑप्शन की मदद से। अब ऑप्शन की मदद से कैसे करेंगे भैया, हमसे क्या पूछा है, P ratio Q ratio R, ये कंडीशन भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कोई भी कंडीशन लिख लो, या तो आप, मैं पूरा ही लिख देता हूं एक बार। Two P plus Q divided by Q plus R, ये भी मेरा किसके बराबर है, फोर बाई थ्री के, और ये बराबर है किसके, Q माइनस पी और Q माइनस आर के, है ना। तो ये वाली कंडीशन थोड़ी इजी लग रही है।
अगर ratio मुझे बताना है P ratio Q ratio R तो सेटिस्फाई करेंगे ना। अगर मैं ये P ले लूं, ये Q ले लूं, ये R ले लूं, P minus Q, sorry Q minus P यहां पे करूंगा तो मेरे पास माइनस टू आएगा, और यहाँ पे Q माइनस R करूंगा तो माइनस थ्री, यहाँ पे टू आएगा और यहाँ पे माइनस थ्री। फर्स्ट ऑप्शन ले रहा हूं इस वाले से, तो टू और माइनस थ्री, क्या ये बराबर है इसके? नहीं है तो नहीं हो सकता। फोर, थ्री और फाइव, थ्री में से फोर को घटाऊंगा, Q माइनस पी करा माइनस वन, और यहां पे Q में से इसे घटाऊंगा तो मेरे पास minus two, minus one divided by minus two, क्या ये फोर बाई थ्री आ रहा है? नहीं आ रहा, ये भी कट गया। फिर मेरे पास है एट, ट्वेल्व और नाइन। अब इसे सोल्व करेंगे, ट्वेल्व में से एट को घटाया तो फोर, ट्वेल्व में से नाइन को घटाया तो थ्री, सेटिस्फाई कर रहा है तो ये मेरा आंसर हो सकता है। अब दो चीजें, क्योंकि एक ऑप्शन और बचा हुआ हो सकता है चौथे वाला ऑप्शन इसे सेटिस्फाई कर दे, इसे सेटिस्फाई ना करे, या फिर तीसरे वाला ऑप्शन जो मैंने इसे सेटिस्फाई कर रहा है इसे सेटिस्फाई ना करे। तो अब तीसरे ऑप्शन पे अगर हम हैं तो मैं दोबारा एक बार ये वाला भी चेक करके देख लूंगा कि ये भी सेटिस्फाई हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर ये सेटिस्फाई नहीं हुआ तो फिर गलत हो जाएगा। तो मैंने कहा टू पी मतलब twenty four mine plus Q that is, sorry two P that is eighty eight into two that is sixteen plus Q that is twelve divided by Q plus R, twelve plus nine, तो ये हो गया मेरे पास 28 डिवाइडेड बाय 21 और ये वाली वैल्यू आ गई फोर ratio थ्री के। इसे क्या कर रहा है? सेटिस्फाई कर रहा है, तो यही मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। क्लियर है सभी लोगों को? दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, यही आंसर है, क्वेश्चन खत्म हो गया मेरा। अगले सवाल पे मैं अब चलता हूं। ये मेरे पास कुछ पैसे हैं जो डिवाइड किए गए पारस, रमेश और आरव में किस ratio में? Eight five ratio eight ratio fifteen में। जो डिफरेंस है रमेश और आरव के शेयर का वो सिक्स थाउजेंड है, तो हमें बताना है टोटल अमाउंट ऑफ मनी कितनी होगी। तो रमेश और आरव की अगर मैं बात करूं, ये लास्ट के दो वाले हैं, इनके बीच का डिफरेंस जो है वो है सेवन ratio. सेवन ratio किसके बराबर है? सिक्स थाउजेंड के बराबर है। हमें टोटल मनी बतानी है, तो फाइव प्लस एट थर्टीन और फिफ्टीन ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट ratio का मान क्या होगा? आप कहेंगे सर साथ में चार से गुना करूं तो ट्वेंटी एट आएगा, तो इसमें भी चार से करना पड़ेगा और मेरे पास वैल्यू कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी फोर थाउजेंड हो जाएगी। क्लियर? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया मेरा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम। ये ध्यान से करेंगे इस क्वेश्चन को।
देखो कहता है कि पी क्यू आर तीन लोग हैं, इनके पास टोटल 180 कैंडीज हैं। P gives Q and R, कुछ मतलब पूरी स्टेटमेंट बेस्ड पूरा का पूरा क्वेश्चन चल रहा है। हमें स्टेटमेंट पढ़नी पड़ेगी, उस हिसाब से क्वेश्चन को सोल्व करना पड़ेगा। तो मैं साथ के साथ पढ़ूँगा और सोल्व भी करता चलूँगा, लास्ट में जो भी निकालना है वो अपने आप ही निकल जाएगा। हमें पी और आर का ratio इनिशियली क्या था वो बताना है, ठीक। देखो मेरे पास एक पी है, एक मेरे पास क्यू है और एक मेरे पास आर है। मैं मान लेता हूं पी के पास कितनी कैंडीज है, पी के पास मैं पी कैंडीज मान लेता हूं, क्यू के पास क्यू मान लेता हूं और आर के पास आर कैंडीज मान लेता हूं। तो हमें कहता है कि टोटल कैंडीज कितनी है हमारे पास 180 है फर्स्ट लाइन के अंदर। अब आगे बढ़ते हैं, आगे कहता है अब इनिशियली इन तीनों के पास जितनी जितनी कैंडीज हैं वो लिख देता हूं। मैंने कहा इसके पास पी है, इसके पास क्यू है और आर है, ठीक है। P gives Q and R as many candies as they already have. P Q और आर को उतनी कैंडीज देता है जितनी उनके पास ऑलरेडी है। तो अगर क्यू के पास पहले क्यू थी तो पी क्यू को कितनी और दे देगा, क्यू और दे देगा। आर को कितनी दे देगा, आर और दे देगा। और अब क्योंकि इसकी कैंडीज इनने इसने क्यू और आर को दे दी तो क्यू प्लस आर इसमें से एलिमिनेट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा। अब इनके पास प्रेजेंट पोजीशन कैंडीज की इतनी है। आगे बढ़ते हैं, R gives Q half as many candies as Q already has and R also gives P twice as many candies as P already has. ठीक, आर ने क्या करा, क्यू को जितनी उस पर ऑलरेडी कैंडीज थी उसका आधा दे दिया, ठीक है। तो अब मैं इसे क्या करता हूं, ये क्यू प्लस क्यू का आर प्लस आर परेशान कर रहा था तो मैंने यहाँ पे टू लगा दिया, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं। आर ने क्यू को कितनी दी, जिसकी जितनी उसके पास ऑलरेडी थी, तो क्यू और दे दी, तो आर की में से क्यू कम होगी। पी के पास जितनी अभी बची हुई है इसकी डबल दे दी, तो डबल दे दी तो कितनी हो जाएंगी, इसका थ्राइस गुना हो जाएगा। और इसके पास आर के पास कितनी हो जाएंगी, ये घट जाएंगी डबल जो पी के पास पहले थी। क्या यही वैल्यू आएगी मेरे पास? Now each of them has the same number of candies with them. अब तीनों के पास क्या हो गई, जो कैंडीज है वो बराबर है। हमें पी और आर के पास इनिशियली जो कैंडीज थी उसका ratio बताना है, मतलब पी ratio. ऑल्दो हम इस क्वेश्चन को सोल्व करके टोटल कितनी कितनी कैंडीज हैं इन सब के पास वो सारा का सारा हम निकाल सकते हैं, बट जरूरत नहीं है हमें क्या बताना है, सिर्फ ratio बताना है पी और आर की कैंडीज का। तो सोल्व करेंगे। देखो यहाँ पे मेरे पास आया ये थ्री क्यू, इसे सिंप्लीफाई करूंगा तो मेरे पास ये three P minus Q minus R, three को अभी हटाते नहीं है। अगर इन दोनों को सिंप्लीफाई करूंगा थ्री से थ्री एलिमिनेट हो जाएगा और मेरे पास बचेगा P माइनस आर और ये Q इधर जाके ऐड हो जाएगा टू क्यू। एक रिलेशनशिप तो ये बनी मेरे पास, ठीक। अब Q का मान आप चाहो तो यहां से निकाल सकते हो, क्योंकि ये तीनों के पास बराबर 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 कैंडीज है, तो थ्री क्यू किसके बराबर होगा, थ्री क्यू इंटू में थ्री कर दूंगा तो वन एट्टी के बराबर आ जाएगा मेरे पास, और मेरे पास Q का मान आ जाएगा ट्वेंटी। ठीक है, सोल्व करना चाहें तो Q की वैल्यू निकाल सकते हैं, एक एक की वैल्यू निकाल सकते हैं, बट जरूरत नहीं है। मैंने कहा P माइनस आर यह है इतना। अगर इधर सोल्व करता हूँ, देखो यहाँ पे मेरे पास टू आर है, ये माइनस टू है और आर यहाँ पे मेरे पास प्लस का टू आर बनेगा तो ये हो जाएगा फोर आर। माइनस का क्यू है, यहाँ पे मेरे पास प्लस का टू क्यू बनेगा। अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर आएगा टू क्यू, ये किसके बराबर होगा, यहाँ से क्यू से क्यू एलिमिनेट होगा तो ये four R minus two P के बराबर होगा, और यहाँ पे पी माइनस आर भी मेरा टू क्यू के बराबर है, तो अगर इसे मैं इक्वेट कर दूंगा तो मेरे पास जो वैल्यू आएगी ये आएगा, हम्म, ये फोर आर फाइव आर इधर हो जाएगा मेरे पास और ये थ्री पी हो जाएगा। पी ratio आर मेरे पास आएगा five ratio three. This will be my answer. ठीक है, चलें आगे। तो कैलकुलेशन ध्यान से करनी है आपको, इसकी जरूरत नहीं पड़ी हमें। ये वाला क्वेश्चन भी अच्छा है। क्वेश्चन में क्या कहता है, if B is the mean proportion to A and C with the common ratio this, then A minus B का whole cube minus B minus C का होल क्यूब क्या होगा। सबसे पहले मीन प्रोपोर्शन मतलब मध्यापी क्या होता है। अगर मेरे पास A और C दो वैल्यू दे रखे हैं तो इनका mean proportion that is B वो किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा रूट ए सी का। ठीक है, अगर मैं सोल्व करता हूं, मेरे को ये वाली वैल्यू दे रखी है और इन्होंने क्या दे रखा है कि with the common ratio cube root two by three. अब ये कॉमन ratio क्या होता है, अगर मेरे पास तीन नंबर दे रखे हैं, अब मीन प्रोपोर्शन अगर बी है तो ए बी सी मेरे पास तीन नंबर है, हम इन्हें ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की तरह ट्रीट करते हैं। तो मैंने कहा ये ए है, ए में कॉमन ratio आर होगा मेरे पास टू बाई थ्री की पावर वन बाई थ्री लिख सकता हूँ। ये मल्टीप्लाई करूंगा ए के अंदर तो मेरे पास आएगा बी, बी के अंदर टू बाई थ्री की पावर वन बाई थ्री मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वाली वैल्यू आएगी सी। तो ये इस तरीके से सीक्वेंस मेरा चलता है। ठीक, हमें जो वैल्यू निकालनी है वो देखते हैं। ए माइनस बी का cube ratio B minus C का होल क्यूब। ए कितना है मेरे पास, ए ही है, बी कितना है, रूट ए सी।
whole cube. Ratio है तो डिवाइड लिख सकता हूं, b my root A C minus B का सी का होल क्यूब। आप देखेंगे यहाँ पे ऊपर नीचे वाले में से यहां से मैं अगर रूट ए को कॉमन ले लूं तो मेरे पास क्या बचेगा, root A minus root C और इसका होल क्यूब है। और नीचे अगर मैं यहाँ पे रूट सी को कॉमन ले लूं तो root A minus root C बचेगा अगेन और इसका होल क्यूब है। तो मेरे पास यहाँ पे क्या बचेगा, ये तो कट जाएगा, A by root A by root C. Root A क्या होता है, ए की पावर वन बाई टू। तो बेसिकली यहाँ पे पावर वन बाई टू कर दूं तो मुझे निकालना है ए बाई सी की power one by, this is what I need to calculate, sorry three by two. Clear है इतना? और ए और सी के बीच में आपको रिलेशनशिप यहां से दिख रही है कि अगर ए के अंदर ये कॉमन ratio को तो दो बार मल्टीप्लाई कर दूं तो मैं सी तक पहुंच जाऊंगा। तो मैं कहूंगा यहाँ पे ए इंटू में कॉमन ratio क्या था मेरे पास, टू बाई थ्री की पावर वन बाई थ्री, तो टू बाई थ्री की power one by three into two that is two by three. ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा मेरे पास सी के। ठीक है, ए बाई सी मैंने निकाल लिया तो ये वाली वैल्यू इधर चली जाएगी, ये आएगा थ्री बाई टू की पावर टू बाई थ्री और यहाँ पे हमें ए बाई सी की पावर थ्री बाई टू करनी है, तो इंटू में थ्री बाई टू पावर कर दूं मैं यहाँ पे, तो इसकी भी पावर मुझे थ्री बाई टू करनी पड़ेगी। थ्री बाई टू से कट जाएगा ये, मेरे पास बचेगा three by two. Fruit market में गए कुछ फ्रूट्स खरीदने के लिए। एट फर्स्ट शॉप बी ने कुछ मैंगोज खरीदे at rupees A per mango and A ने उसी शॉप से नो मैंगो ज्यादा खरीदे बी से। ठीक है, फिर अगली शॉप पे गए, फिर उसमें ए ने क्या करा, बी रुपी पर एप्पल के हिसाब से कुछ एप्पल्स खरीदे, बी ने 18 एप्पल्स ज्यादा खरीदे ए से। बाद में ये पाया गया कि जो नंबर ऑफ फ्रूट्स ए ने खरीदे थे और जो बी ने खरीदे थे उनका ratio फोर ratio सेवन है, और जो उन्होंने अमाउंट स्पेंड किया है उन्हें परचेज करने के लिए वो सेम है। तो हमें बताना है ए ratio बी क्या होगा।
अब कैसे सॉल्व कर, देखो इनिशियली जब इस तरह का क्वेश्चन आप एग्जाम में देखते हैं तो थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, और मैं कहता हूं कि अगर चार पांच लाइन का क्वेश्चन आप लास्ट के लिए छोड़ें, लेकिन क्वेश्चन मुश्किल हो ये जरूरी नहीं है, आपको स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट चलना पड़ेगा। ठीक है, दो लोग हैं ए और बी, एक है मेरे पास ए और एक है मेरे पास बी। पहले ये एक शॉप पे गए, ए ने कुछ मैंगोज परचेज करे एट रुपीज ए पर केजी। तो मैं मान लेता हूं कि ए ने कितने, सॉरी बी ने परचेज करे मैंगोज, बी ने से एम मैंगोज परचेज करे और उसका प्राइस था कितना, ए। ठीक है, अब यहाँ पे ए ले ले, ए लेंगे तो कंफ्यूज हो सकता है। जो नंबर ऑफ मैंगोज या नंबर ऑफ एप्पल्स जो हम परचेज करेंगे उसे मैं कैपिटल एम से डिनोट कर देता हूं कि बी ने क्या करा, एम मैंगोज परचेज करे ए की कीमत पे। आगे बढ़ते हैं, फिर बारी आती है ए की। ए ने नौ मैंगोज ज्यादा परचेज करे तो ए ने M plus nine mangoes purchase करे होंगे ए की कीमत से। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला स्टॉप आया, अब ए ने परचेज करे मैं एप्पल्स बी की कीमत से, तो एप्पल्स टोटल जितने परचेज किए उसे मैं ए मान लेता हूं, कितनी कीमत से, बी रुपीज पर केजी के हिसाब से। और बी ने 18 एप्पल्स एक्स्ट्रा परचेज करे तो ए प्लस 18 एप्पल्स बी ने परचेज करे किस कीमत से, बी रुपीज पर केजी की कीमत से। तो टोटल जो ए ने अमाउंट खर्च किया, जो बी ने अमाउंट खर्च किया, ये दे दिया हमें। बाद में ये पाया गया कि जो नंबर ऑफ फ्रूट्स बाय किए थे ए और बी ने वो फोर ratio सेवन थे। तो ए ने जितने फ्रूट्स बाय करे और बी ने जितने फ्रूट्स बाय करे उसका अगर मैं ratio निकालूं तो ए ने कितने बाय करे टोटल, एम प्लस नाइन और प्लस ए, तो m plus A plus nine. ठीक है, नंबर लिख देता हूं जिससे कंफ्यूज ना हो आप, टोटल ए ने कितने करे और बी ने कितने करे, m plus A plus eighteen, और इनका ratio हमें दे रखा है फोर ratio सेवन। दोनों ने जो पैसा खर्च किया वो भी बराबर किया, तो ये इक्वल दे रखा है। हमें बताना है ए ratio बी क्या होगा। अगर मुझे ए ratio बी निकालना है, या तो आप इधर सिंप्लीफाई करें, एम और ए का मान आपको कुछ मिल जाएगा, यहाँ पे एम और ए को एक्स मान लोगे तो एम प्लस ए की वैल्यू आपको मिल जाएगी, यहाँ पे पुट करके आप निकाल सकते हो। अदरवाइज डायरेक्टली आप इस इक्वेशन से भी क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हैं। चलो इसे बाद में सिंप्लीफाई करेंगे, मैं इस क्वेश्चन पे आगे बढ़ता हूँ। मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, आप कहेंगे सर एम इंटू ए यहाँ पे आ रहा है, एम इंटू ए यहाँ पे आ रहा है, कट जाएगा।
ऐसे ही यहाँ पे मेरे पास m in A into B है और ये ए इंटू बी है, ये भी कट जाएगा, तो मेरे पास बचेगा यहाँ पे नाइन ए और यहाँ पे कितना बचेगा मेरे पास एट्टीन बी। नाइन ए किसके बराबर है, एट्टीन बी के बराबर है। हमें ए ratio बी बताना है, तो ये हो जाएगा एट्टीन बाय नाइन और ये आ जाएगा टू ratio वन। हमें ए ratio बी पूछा है क्वेश्चन के अंदर, टू ratio वन, क्वेश्चन हो गया खत्म। मुझे यहाँ पे एम प्लस ए का मान निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ऑल्दो क्वेश्चन में हमसे ये भी पूछ सकता था कि टोटल एप्पल्स कितने परचेज किए गए, टोटल मैंगोज कितने परचेज किए गए, उससे रिलेटेड कुछ, तो शायद हमें पूरा सोल्व करना पड़ता, लेकिन हमारा आंसर डायरेक्टली आ चुका है। क्वेश्चन को कई बार हो सकता है कुछ टीचर्स आपको ओरली आके कहेंगे सर डायरेक्टली भी कर सकते थे। डायरेक्टली कैसे कर सकते थे, हमें ये चीज़ समझ में आ रही है कि जब परचेजिंग की जा रही है, ठीक है, तो टोटल ए ने भी कुछ मैंगोज खरीदे, बी ने भी कुछ मैंगोज खरीदे, ए ने भी कुछ एप्पल्स खरीदे, बी ने भी कुछ एप्पल्स खरीदे, और हमें स्टार्टिंग में दिख रहा है कि ए ने क्या करा, नो मैंगोज एक्स्ट्रा खरीदे, ए ने क्या करा, नो मैंगोज एक्स्ट्रा खरीदे, और मैंगोज की कीमत कितनी थी मेरे पास यहाँ पे ए रुपीज। और अगर मैं बात करूं बी की बात करूं, बी ने क्या करा, बी ने ए से 18 एप्पल्स ज्यादा खरीदे, एप्पल्स की कीमत थी बी। तो जो इनकी परचेजिंग में डिफरेंस आया, बाकी सारी चीजें दोनों ने बराबर खरीदी थी, तो जो मेन डिफरेंस था, ए ने नो एप्पल्स ज्यादा खरीदे थे, सॉरी नो मैंगो ज्यादा खरीदे थे, और बी ने 18 एप्पल्स ज्यादा खरीदे थे, ठीक है। अब जो फाइनल अमाउंट दोनों ने पे करा वो बराबर था, तो हम कह सकते हैं जो ये नो मैंगोज की कीमत है ये 18 एप्पल्स की कीमत के बराबर होगा, डायरेक्टली ए ratio बी मेरे पास टू ratio वन आ जाएगा, ठीक है। तो करने को इसे इतने छोटे तरीके से भी किया जा सकता था, बट वो एग्जाम टाइम में एकदम स्ट्राइक नहीं करता। जनरली हम इक्वेशन बना के करते हैं, तो पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझाया, एग्जामिनर कुछ और पूछ लेता तो हमें पूरा का पूरा सोल्व करना पड़ता, ठीक है। तो डिपेंड करता है चीजों पे। बाकी ये क्वेश्चन का इतना सिंपलेस्ट सोल्यूशन भी पॉसिबल था क्वेश्चन को पढ़ के। अभी लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, स्ट्राइक कर गया कर गया, वरना बेसिक से हमें करना पड़ता है, तो बेसिक भी हमें आना चाहिए। अब ratio के आठ क्वेश्चंस हो गए, दो क्वेश्चंस हम mixture के करेंगे और आज की क्लास को वाइंड अप करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है mixture का। Alloy A contains iron and copper in ratio 4 ratio 5. Alloy B contains iron and copper in ratio 3 ratio 4. 45 kg alloy A और 63 kg alloy B को अगर हम मिक्स करें तो ratio क्या होगा कॉपर और आयरन का। अब इसे ratio मेथड से करना चाहे ratio मेथड से, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल वैल्यूज है तो हम बेसिक से ही कर सकते हैं, ठीक है। एलॉय ए के अंदर आयरन है और कॉपर है, फोर ratio फाइव, टोटल क्वांटिटी कितनी है 45 kg, तो ये नाइन ratio किसे रिप्रेजेंट करेगा कंबाइंड 45 kg को, एक ratio फाइव kg को रिप्रेजेंट करेगा, तो मेरे पास आयरन आ गया फाइव इंटू फोर ट्वेंटी और ये आ गया मेरे पास फाइव ट्वेंटी फाइव। एलॉय बी की बात करूंगा तो इसके अंदर आयरन और कॉपर जो है मेरे पास वो क्या है, थ्री रेशियो फोर है। टोटल हो गया seven ratio. Total quantity alloy B की कितनी है, सिक्सटी थ्री के जी है। एक ratio किसके बराबर, नौ के बराबर हो गया, तो नौ तिया सत्ताईस और नौ चौक छत्तीस। यहाँ पे आयरन और कॉपर इतना है। हमसे पूछता है कि अगर मैं दोनों को मिला दूं तो फाइनल ratio कॉपर और आयरन का कितना होगा। कॉपर और आयरन पूछा है तो कॉपर यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, ये थर्टी सिक्स है, कितना हो गया, सिक्सटी वन हो गया। और आयरन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, ये मेरे पास ट्वेंटी है और ये ट्वेंटी सेवन है, तो ये हो गया फोर्टी सेवन। क्वेश्चन हो गया खत्म, ठीक है। ऑल्दो इस क्वेश्चन में एग्जैक्ट वैल्यूज के साथ ना जाके अगर हम ratio भी ले लेते तो भी सही हो जाता। मतलब जो क्वांटिटीज का दे रखा था ना ये कि ये 45 केजी है, ये 63 केजी है, क्वांटिटी ना लेते हुए भी अगर हम खाली ratio ले लेते, क्योंकि इनकी ratio की जरूरत थी हमें इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, तो मैं क्या देता यहाँ पे 45 और 63 9 से काटोगे तो 5 ratio सेवन। अगर क्वेश्चन में ये दिया होता कि पांच ratio और सात ratio में एलॉय ए और बी को मिक्स किया तो बता दो फाइनल ratio क्या होगा कॉपर और आयरन का, तब भी मेरा यही आंसर निकल के आता। क्वेश्चन में कहता है ratio of milk and water in two mixtures A and B is three ratio two and four ratio three respectively. A and B are mixed in the ratio one ratio two, then the ratio of milk and water in the final mixture. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन जो मैंने आपको भी बताया, इसे देखते हैं किस तरीके से करेंगे। मिल्क और वाटर का ratio जो है mixture ए के अंदर वो दे रखा है थ्री ratio टू और mixture बी के अंदर मिल्क और वाटर का ratio क्या दे रखा है, फोर ratio थ्री दे रखा है। इन्हें वन ratio टू में मिलाया गया, मतलब इसकी क्वांटिटी अगर वन ratio है तो इसकी क्वांटिटी टू ratio मुझे लेनी पड़ेगी, तो फाइनल mixture में मिल्क और वाटर बताना है। अब देखो कैसे करेंगे क्वांटिटी हम, अगर मुझे इसका एक ratio लेना है, इसका दो ratio देना, तो दोनों की इक्वल क्वांटिटी पहले मुझे बनानी पड़ेगी, उसमें फिर इसको वन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसको दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो डबल क्वांटिटी इसकी मिल जाएगी और मेरा आंसर आएगा। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिल्क और वाटर का ratio कितना है कंबाइंड, तीन और दो पांच ratio, यहाँ पे कितना है मेरे पास चार और तीन सात ratio. अभी क्वांटिटी इक्वल नहीं है, इक्वल करनी पड़ेगी। इक्वल करने के लिए क्या करेंगे, ये पांच है ये सात है, तो इसमें सात से मल्टीप्लाई कर दूं और इसमें पांच से मल्टीप्लाई कर दूं, क्या ratio मेरा इक्वेट हो जाएगा? जल्दी बताओ। अब दोनों की क्वांटिटी कितनी हो गई, ये भी थर्टी फाइव ये भी थर्टी फाइव, ratio हो गया बैलेंस। हमें किस किस ratio में चाहिए, पहले वाला हमें वन ratio और ये ये वाली क्वांटिटी जो है इसका डबल हमें ये चाहिए, तो मैं कहूंगा कि यार इसमें क्या करता हूं, अब इसमें वन से और इसमें पूरे में टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो ये क्वांटिटी टोटल, टोटल मेरी क्या होगी, मुझे चाहिए। अब जो फाइनल mixture बनेगा उसके अंदर हमें क्या बताना है, मिल्क और वाटर का ratio. तो मिल्क ratio वाटर, इसके अंदर मिल्क कितना है थ्री इंटू सेवन ट्वेंटी वन, इसके अंदर मिल्क कितना है फोर इंटू टेन फोर्टीन।
इसके अंदर वाटर कितना है? 14, इसके अंदर वाटर कितना है? 3 इंटू टेन थर्टी। ये हो गया मेरे पास 61 divided by 44। This will be my answer. Question हो गया खत्म। चलें आगे। This is how the questions were. Easy questions थे, कुछ क्वेश्चन लैंग्वेज बेस्ड थे, वो आपको समझने में थोड़ा आपको बेसिक से करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एग्जाम में लास्ट के लिए छोड़े जो क्वेश्चन को पढ़ने में ही आपको टाइम लग रहा है समझने में। बाकी अगर आप सही तरीके से किसी क्वेश्चन में एग्जाम में फंसेंगे नहीं, मतलब छोड़ते हुए चलेंगे जो क्वेश्चंस आपको नहीं आते, तो आपको IB ACIO के पेपर में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इस video को यहीं तक रखते हैं, बाकी चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब कर लें अभी तक नहीं किया। SSC CGL 2024 को टारगेट कर रहे हैं तो पूरी तैयारी के लिए आप ऑफिसर बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे सारे सब्जेक्ट्स की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। खाली मैथ्स और रीजनिंग पढ़ना है तो आप द्रोणाचार्य बैच ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री प्लेलिस्ट अवेलेबल है IB ACIO के लिए, बाकी एग्जाम्स के लिए आप इन्हें भी यूज कर सकते हैं अगर आपके बेसिक ठीक है, और बाकी इंडिविजुअल कोर्सेज भी आप देख सकते हैं। Bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।